जो लड़का अमृतसर में पला बढ़ा वो आज पूरी दुनिया में नाम कमा चुका है। जिसका एक छोटा सा होटल तोड़ दिया गया था, उसके आज विदेशों में होटल हैं। जिसे अमृतसर की अपनी आंटियों को छोले भटूरे खिलाने में बड़ा मजा आता था, वो आज दुनिया भर के सेलिब्रिटीज को खाना खिलाता है। लेकिन आज वो सिर्फ एक शेफ नहीं, आज वो एक फिल्म मेकर भी है, ऑथर भी है और फिलैंथ्रोपिस्ट भी। आइए आज zindagi with richa में जाने ग्लोबल सेलिब्रिटी शेफ vikas khanna की कहानी। vikas khanna जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका zindagi with richa में। What a pleasure to have you.
Likewise, चार साल से वेट कर रहे हैं हम लोग।
जी,
पिछली बार बात की थी पेंडेमिक के टाइम पे, एंड अब आमने सामने।
देखिए इंतज़ार का फल कितना मीठा होता है। पैंडेमिक में बात करते तो वर्चुअल करते, आज रियल लाइफ में आपसे मिल पा रही हूँ।
Absolutely, such an honour and you know I been a big admirer, follower. आप एक रास्ता बनाती हैं जो इंट्रोड्यूस कराते हैं लोग हम, जो जिनका परिचय आप लोगों का हमसे करवाते हैं, and your research is like dot spot on, organic, real, authentic.
My God, आज मेरा दिन बन गया। पैकअप करते हैं, हो गया। <laughs> विकास जी, आपकी ज़िंदगी के इतने सारे पहलू हैं और इतने इंस्पायरिंग हैं all aspects of your life कि मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या क्या चुनूं और क्या छोड़ दूं। अमृतसर में पला बढ़ा एक लड़का जो पढ़ाई में बहुत अच्छा नहीं था, जिसका जब जन्म हुआ तो वो ठीक से चल नहीं पाता था, आ, कुछ पैर में प्रॉब्लम थी। एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली थी, बहुत पैसे वाले नहीं थे। और आज वही लड़का टॉप सेलिब्रिटी ग्लोबल शेफ्स में जिसका नाम लिया जाता है, वो आज सिर्फ एक जाना माना शेफ नहीं है, वो फिल्म मेकर है, वो राइटर है, इतना सक्सेसफुल है। मैं यहीं से शुरू करना चाहती हूँ। आज जब पीछे मुड़कर अपनी ज़िंदगी को देखते हैं तो क्या लगता है कि ये कहाँ आ गए हम?
ये कहाँ आ गए हम, यूं ही साथ चलते चलते। शुरुआत अमृतसर में जैसे बहुत शेफ्स की होती है, घर से कहानी शुरू होती है कि खाने से इश्क हो जाता है, बट वजह क्या थी किचन में जाने की सबकी अलग अलग रहती है। I felt के मुझे किचन में एक सुकून मिलता था, मुझे लगता था सबके बराबर हूँ मैं। और एक मोमेंट था when I used to feel के मैं हमेशा कहता हूँ कि मेरी ग्रैंड मदर किचन बहुत मैजिकल था। सुबह सात बजे के करीब वहाँ पे सूरज की रोशनी गर्मियों में सीधा आती थी, वो जाली वाली जो होती है ना बारी, वहाँ से विंडो से, और बिल्कुल उन पे गिरती थी। As we were going to school, वो हमारे दलिया या परांठे बना के पैक कर रहे होते थे। I think वही मुझे लगता था कि I used to actually feel she is a super human.
The-, दादी बीजी।
दादी दादी इनके हाथ का फुल्का कभी सूखता ही नहीं, राइट। मैं पढ़ता था मणिपाल में, बहुत दूर है अमृतसर से, तो तीन ट्रेनें लेके जाना पड़ता था वहाँ पे। पहले अमृतसर से दिल्ली, दिल्ली से पालघाट, पालघाट से मैंगलोर। तो तीन दो दिन वो हो गए, आते पैक करते पहुंचते तीन दिन हो गए। तीन दिन के बाद बीजी का फुल्का नहीं सूखता था। तो जब मैंने एक बार पूछा बीजी से, मैं कहा बीजी कमाल है ना आपका फुल्का नहीं सूखता। बीजी कहते हैं जो चीज़ प्यार वाली होती है ना वो सूखती कम है।
ब्यूटीफुल।
<laughs> I loved it. I think as a child you can be happiest around your grandmoms. उसके बाद लाइफ की हकीकत डिफरेंट होती है when you start growing up.
आपको लगता है आपकी लाइफ की सबसे बड़ी अगर ब्लेसिंग्स, मतलब बहुत सारी होंगी, बट ये लगती है कि मैं कहीं सुन भी रही थी कि आपने कहा कि ग्रैंड पेरेंट्स के साथ अगर आप पलते बढ़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें अच्छा रहता है, संस्कार भी मिलते हैं।
I understand कि हम इंडिया एक बहुत ही मॉडर्न कंट्री की तरफ बढ़ने की जा रहा है। You know एट जो फर्स्ट ईयर सिटीज़ होती हैं they are becoming like a western country. पर मेरे को अभी भी लगता है कि जो बच्चे ग्रैंड पेरेंट्स के साथ बड़े होते हैं उनमें कल्चर एक डिफरेंट तरह से आता है। Parents are busy earning, social, society challenges schools के पढ़ाने के, बच्चों को नॉर्मली बड़ा करने के बहुत चैलेंजेस में पेरेंट्स फंसे रहते हैं। It's not their fault, that's how the life is now. Grandparents होते हैं जो सारे शांति के साथ आपको एक एक कहानी सुनाते हैं। And for me it was understanding Ramayana, Bhagavad Gita and understanding Gurbani and understanding India क्या है and their struggles for free India. My grandfather was a freedom fighter उनके कल्चर में। मेरी दादी was a like a absolutely strong empowered women. तो वो उनसे आता है आपको, तो आपको जो and when I see sometimes वो कहानियाँ, वो ज़बरदस्ती के लाइक you know बिठाना आपको, ये सीखो ये करो, त्यौहार जैसे आपके बुज़ुर्ग मनाते थे, पेरेंट्स कभी नहीं मना सकते। उनका होना ही auspicious. I used to feel कि जैसे अभी एक महीने के बाद दिवाली, अभी से त्योहार तैयारियाँ शुरू होगी, नवरात्रि से तैयारी शुरू होगी, दिवाली आ रही है।
हम्म, सही बात है।
मतलब अब तो सब कुछ इतनी भीड़ में हो रहा है, तब इतने सुकून से होता था, इतनी प्राइड थी of being Indian because they had really sacrificed for India.
और हर ट्रेडिशन की वैल्यू बच्चों को सिखाना कि ये हम क्यों कर रहे हैं, ये रंगोली बना रहे हैं तुम क्यों बना रहे हैं, वो एक एक चीज़ सिखाना।
हाँ, सब कुछ और सबको साथ में पार्टिसिपेट करवाना, बच्चों को पार्टिसिपेट करवाना।
जी। हम्म।
और अभी भी बच्चों के लिए, और हम सोचते हैं कि क्या बड़ी बात है, you know we are growing up in families, हमारे पास बेबी सिटर्स हैं, सब कुछ है। बट क्या होता है कि बच्चा जब वो वही बच्चा जब बड़ा होता है और life is ups and downs, जब डाउन वाला मोमेंट होता है रिचा जी, I feel उस टाइम पे those things lift up the child that I belong somewhere. It could be as simple as एक सूजी भुन रही है किचन में, it takes you back to a moment when आप नहीं भी हो तब भी आपका बर्थडे सेलिब्रेट हो रहा है। सोशल मीडिया के लिए नहीं, रियली आपकी सक्सेस वहाँ मनाई जा रही है, हज़ारों मील दूर। वहाँ पे ज़्यादा खुश है वो आपसे कि आपकी आज तरक्की हुई, आपने घर लिए, गाड़ी ली है, आपने एक नया रेस्टोरेंट खोला, एक नया अवार्ड जीता है आपने। सो I feel कि ग्रैंड पेरेंट्स एक बहुत डिफरेंट ग्रेविटी और इमोशंस लेके आते हैं बच्चे में। सिक्योरिटी, <coughs> इमोशनल ब्लैकमेल, इमोशनल ब्लैकमेल कि मैं कहता हूँ, मैं बोलता हूँ उनको जी इमोशनल ब्लैकमेल की किताब लिखी जाए तो उसकी इंट्रोडक्शन आप लिखना।
पिटाई विटाई हुई कभी? पहले तो पिटना बड़ा नॉर्मल था।
<laughs> Like, but it was emotional blackmail for love. मैं कौन हूँ, बूढ़ी दादी, मेरे साथ कौन दिवाली मनाएगा, मतलब आज आज ये ये त्यौहार है, आज मैं तो अकेली मंदिर में मना लूँगी, कौन आएगा मेरे पास। <laughs> It's like oh my God, but now you miss it because she wanted everybody to come together. नौ बजे खाने का टाइम होता था और नहीं जो बैठ के खाता था, बीजी कहता ठीक है बूढ़ों के साथ कौन खाना खाएगा, आप अलग टीवी के सामने बैठ के देखो। And now you see everything is changed, सब अलग अलग बैठ के खाना खा रहे हैं, खाना भी खा रहे हैं इकट्ठे, तो सब फ़ोन पे हैं। And it will now is totally different. But उस टाइम पे छोटी छोटी चीज़ें आपको याद रहती थी इनकी कि अगर आपने ठीक से उनको मॉर्निंग नहीं विश किया, और you know she used to feel के मतलब इज़्ज़त करनी सीखो, आपको नहीं पता कितना मुश्किल होता है फैमिली को बड़े करना, you know we coming from that culture. And this was really shukrana, understanding of what Golden Temple stands for, what Langar stands for, what our old pratha, what does it unmean. मतलब those all values come from grandparents.
वो वहीं से आया। अच्छा तो चलिए, आप देखिए क्या सोचा था और कहाँ हमारा कॉन्वर्सेशन अब जा रहा है। आज जब अब आप न्यूयॉर्क में रहते हैं, इतनी सेलिब्रिटी एक लाइफस्टाइल होती है, बड़े बड़े लोगों से मिलते हैं, बट कभी कभी क्या होता है, कई बार हमको ही कुछ झटका लगता है, तो कभी ऐसा होता है कि मैं अरे मैं ये गलत कर रहा हूँ, अरे बीजी ने ये सिखाया था, तो क्या होता है जो आपकी वैल्यूज़ होती हैं, संस्कार होते हैं, वो आपको फिर वापस ठीक कर देते हैं।
Hmm.
अगर आप थोड़ा उड़ने लगो तो नहीं। तो ऐसा कभी कुछ हुआ कि आपको लगा कि ये वैल्यूज़ जो दादा दादी ने दी थी वो हैं अभी साथ में?
Um, मैं जब अमेरिका मूव किया 2000 में, तो मैंने दादी को बोला था कि आपको याद है एक अवार्ड मैंने आपको बोला था जो सिर्फ गोरों को मिलता है, मिशलिन स्टार, तो मुझे वो जीतना है इंडिया के लिए। तो जब मैं निकला था घर से, डिसाइड किया कि मैं अमेरिका मूव कर रहा हूँ, you know it's a tough decision, I was a very successful businessman in Amritsar, और पता था अमेरिका जाके स्क्रैच से शुरू करना होगा। तो उन्होंने कहा था बस ना दी शान रखी, हमारे पूर्वजों का नाम है खन्ना, उसकी शान रखना।
And I just love that last line somebody is leaving कि हमारी प्राइड मत भूलना। And for me you know that is always a moral compass कि मैं कर रहा हूँ।
That's what holds you?
It, it, it's guilt also holds me that you left your parents and grandparents when they were getting old and you left them for the American dream. मैं समझता हूँ। तो एक और बैलेंसिंग लाइफ का ये भी हिस्सा है कि आप कहते हो कि बस ये खबर उन तक पहुँचे कि ये मैं कर रहा हूँ। एंड I remember कभी कभी न्यूयॉर्क टाइम्स में आर्टिकल आता था मेरा, तो पापा को बोलता था पापा मेरा आर्टिकल आया न्यूयॉर्क टाइम्स में, पंजाब केसरी च आएगा फिर मैं दसी, <laughs> ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਖਬਾਰਾਂ ਨੂੰ। <laughs> And he was always like, you know, success came to me in America first. So यहाँ पे people, people didn't know, you know, right? So they need a reference कि क्यों लिख रहे हैं आपके बारे में। तो पंजाब केसरी में जिस दिन स्टोरी आई तो वो हमारी फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप में गई फिर।
उस दिन समझेगी। तो अब तो आ गई ना बहुत सारी स्टोरीज।
हाँ, अब नाउ यू रीच्ड, हम लोगों की आँखों में अब तेरा स्टेटस बन गया, अब तो पंजाब केसरी में तेरी कहानी आएगी।
क्या बात है। चलिए अब थोड़ा सा वापस शुरू से बात करते हैं। पैरों में क्या तकलीफ थी आपको जिसकी वजह से चलने में?
एक प्रॉब्लम होती है, it's a childhood deformity which is called club feet. तो आपके पैर टेढ़े होते हैं ऐसे इस तरह से करके, तो बच्चा जब चलता है तो बहुत ऑकवर्ड होता है उसकी मोशंस। तो you know you can't blame your parents. उस टाइम कोई इंटरनेट नहीं था, आप अमृतसर में हो तो कोई प्रॉपर डॉक्टर्स नहीं थे कि जो गाइड कर सकें। तो डॉक्टर ने कहा कि ये, ये चल नहीं पाएगा कभी भी प्रॉपरली। तो मम्मा ने, she was एक हफ्ता मुझे डिलीवर करने के बाद मम्मा took me to Delhi Within a week.
Within a week? और 71 में मतलब कितना, हाँ।
इमेजिन वॉर चल रही है, सब कुछ चल रही है, क्योंकि अमृतसर में कोई डॉक्टर को समझ नहीं आता क्या है क्या। फोटो भी है एक, मैंने मम्मा ने मेरे को उठाया हुआ। I think I was almost 1 month old, healing process में था। And so imagine you born with a problem for the family कि ये, ये मुसीबत क्या आ गई है।
My God,
But my mom was like, she would never let me discourage and she would always say कि यू नो तू चल, जो मैं कहता था सब बच्चे स्कूल में मजाक उड़ाते हैं, यू नो किड्स कोई भी थोड़ा डिफरेंट हो तो kids are not very kind. अब तो बड़ी अवेयरनेस बढ़ी है, चीज़ें बदल रही हैं, तो उस टाइम पे बहुत बहुत raw.
सेंसिटिविटी,
And till 13 years old, 13, तो शूज़ आते थे चाइना से, लकड़ी के जूते होते हैं और साथ में वो ब्रेसेस टाइप होती है उसकी। अब, अब तो इंडिया में बनते हैं बहुत अच्छे, तो वो बहुत मुश्किल जूते होते हैं, बहुत लकड़ी के होते हैं, बहुत हैवी होते हैं।
चलने में परेशानी होती थी,
हाँ, पर दिवाली पे मैं हीरो होता था क्योंकि मैं पटाखा पैर से फाड़ता था जूते के साथ। <laughs> मतलब <laughs> आप जो इतना भारा जूता, बूम, पटाखा फट गया। I use to be like,
but बाकी पूरे साल कितनी तकलीफ होती थी।
हाँ, क्लासरूम में तो फिर people are not forgiving sometimes, you know, sometimes जो चीज़ हम, I know I love teachers, I love them, but you know all teachers are not the same. Sometimes teacher would, instead of taking my side, They will take the side of the students. तो तू तू मत जाया करना बाथरूम फिर, like some teacher to tell you this कि क्लास चल रही है तो आपको आप डरते हो बाथरूम में क्योंकि भम बम भम बम पैर चल रहे के, तो टीचर कहती मत जाया कर क्लास के बीच में। I am like okay. So it was always like you felt कि oh my God, I am not, I don't belong here and I am always less. So it's a small problem, but तेरह साल तक you know a child who went through that and could not develop proper feet and could not run properly and everything. Then I've, then it was God's, my mom's determination, nothing to do with me.
उसके बाद सर्जरी कराई फिर?
नहीं, सर्जरी तो बचपन में हो गई थी मेरी।
अच्छा, वो हो गई थी, लेकिन तकलीफ है।
तो फिर जूते पहनने पड़ते हैं आपको, वो मॉडिफिकेशन शूज़ होते हैं। तो I used to always keep saying कि मुझे नहीं पहनने हैं, but it was like and she will force me, she saying नहीं पहनने पड़ेंगे, अभी पहनेगा अभी दर्द होगी, बाद में लंबे रास्ते में देखना हम कितना अच्छा हो जाएगा हम दोनों के लिए।
उन्होंने कुछ बहुत ही खूबसूरत बात ये भी कही थी ना कि ये ये दौड़ने के लिए नहीं बना, ये उड़ने के लिए बना है।
हाँ, जब कोई फैमिली में कोई कहता था कितना मतलब some people can not, you know, it's you can't blame people, awareness कम होती है लोगों में। और जब पहली बार ये मेरी मम्मा ने किसी से बात की थी, कोई जर्नलिस्ट के साथ, तो उनको पता नहीं था, मैंने कभी बात ही नहीं की थी इसके बारे में। तो मैंने मम्मा ने बोला मेरे को कि she gave me heads up, मैंने बात की है। तो मम्मा ने कहा बहुत सारे बच्चे होंगे जिनको लगता होगा हम कम हैं, तो तभी मैंने बोला कि आप कम नहीं हो, समय की खेल है। I just loved it. And then we, when she spoke, then I spoke. I spoke many years after her. Because क्या होता है क्लास में आपका प्रॉब्लम कोई और है और वो इफेक्ट यहाँ करता है।
मैं आपको वही पूछने वाली थी, पढ़ाई सब कुछ सफ़र करता है ना।
आप हर क्लास में फेल हो, हर क्लास में। और टीचर ने एक बार नंबर दिया मेरे को एक, तो मैथ पता नहीं मैथ्स में था कि साइंस में, एक नंबर दिया, कहते हैं ले देख ले एक नंबर देता है। तो मैं देख रहा हूँ उसको, ये तेरे लिए लिखने के लिए नंबर नहीं था, इस सफाई के लिए नंबर था कि सारा पेज ही साफ है। <laughs> तो you would like, you know, you there was so much of fear that everybody is looking at you and you're gonna fail, and then you fail. But there was no counseling, there was nothing like that. But at least I had the blessing of such a good family that, that of course, if no family, I feel there's no happiness too.
That carried you forward. तो क्या आप, अ, एक इंट्रोवर्ट बच्चे भी थे और उस वजह से आपको कहीं ना कहीं एक सुकून मिला कुकिंग में? क्योंकि मैं, अ, एक बड़ी अनयूजुअल चीज़ है आपकी लाइफ के बारे में, बहुत कम बच्चे आपको दिखेंगे या बहुत कम लोग ऐसा कहेंगे कि तेरह चौदह साल की उम्र में भी खाना बनाना अच्छा लगता था या किचन में जाना अच्छा लगता था। बच्चे भागते हैं, हाँ, उस टाइम पर भी।
उस टाइम पे, उस टाइम पे
तो क्या वो, वो सुकून आप उस किचन में ढूंढ रहे थे क्या? Because other children would make fun of you.
छुप रहा था मैं, जो मोस्टली मुझे याद है छुप रहा था। आटे का कमरा था एक, जिसमें आटा, गेहूँ, वो मुझे कमरे की खुशबू बड़ी अच्छी लगती थी और nobody could find me literally. And then बैठ के सिर्फ कुछ नहीं करना, तो जैसे दिवाली आती है तो बहुत कम लोगों को पता है पंजाब में दिवाली का मतलब गोभी, शलगम और गाजर का अचार भी होता है।
अच्छा।
<laughs> उस टाइम पे वो अचार सब लोग शुरू आते डालना, एक बहुत ही फेमस अचार है, उसका मतलब सर्दियाँ आ गई।
हम्म।
तो वो छोटी छोटी चीज़ें करना, छोटे रिचुअल्स और रोटियाँ बेलना, तो आई जस्ट फिगर्ड आउट कि वहाँ मुझे वो I felt I was equal and I used to feel like a super hero गोल रोटी बना के।
सुकून। अच्छा, रोटी बनाना सीख लेते।
लंगर जो बच्चा जाता है उसको रोटी पे लगाते हैं, ये तो बाहर खड़ा है, छुरी नहीं देते ना इतनी, हाँ छुरी देते नहीं थे बच्चों को, तब सारे बच्चे रोटी पे लो, तो गोल रोटी, and everybody was used to be so wow, दिमाग कम है पर रोटी गोल है।
गोल्डन टेम्पल में जाते थे तो वो सीख लिया था।
<laughs>
पर मुझे अब लग रहा है दिमाग कम नहीं होगा आपका, और बस यही जो हम फियर्स की बात कर रहे हैं कि दोस्त भी अपने, क्योंकि नहीं तो बच्चा बाहर जाके क्रिकेट खेलेगा, फुटबॉल खेलेगा, बच्चों के साथ कोई भी गेम्स खेलेगा, आप वो सब नहीं कर पा रहे थे इसलिए आप इधर थे, किचन में थे, बस वो वही चीज़ फिर आपका एक इंटरेस्ट बन गई।
आई जस्ट फील के it was a God's way of telling me that this is your calling. एक भगवान का तरीका था, लंबी सड़क घुमा के वो लेके आया मुझे वापस घर और बोला तेरे को इसलिए मैंने पैदा किया। आई जस्ट फील के intelligence and all are overrated, talent is overrated. One thing which is not overrated is भक्ति सर्वशक्ति। भक्ति से ऊपर कोई शक्ति नहीं है। वो लगन जो है ना, आपने कुछ भी करना है, आप सबको बीट कर जाओगे अगर आप में लगन है मुझे कुछ बन के दिखाना।
क्या बात है। ये लगन थी आपके अंदर, जिद थी?
हाँ, मुझे वो पापा की वीडियो टेपों की दुकान थी जो होती है वी एच एस की दुकान, तो वहीं पे मैं डिलीवरी बॉय का काम भी करता था। मैं बहुत गंदा डिलीवरी बॉय था। पापा कहते थे अठारह नंबर ग्रीन ग्रीन एवेन्यू से लेके आ, पैसे लेके आ, टेप लेके आ, तो वो आंटियाँ वापस नहीं करती थी मेरे को। मैंने बाहर खड़ा था डर के मारे, मैं कहता हूँ यहाँ से भी डांट खा रहा हूँ, जाऊँगा वापस पापा के पास, पापा से डांट खाऊंगा, निकम्मा है तो क्या बोला तूने उसको? मैं क्या रख लो फिर एक दिन के लिए।
तो एक दिन का किराया नहीं।
तो एक दिन का किराया, किराया कौन देगा, तेरा बाप? मैं कहा आप दोगे? <laughs> तो कहता फिर मैं I know that was the only life and there was one movie there called Rocky, सिर्फ एक ही इंग्लिश मूवी थी अमृतसर में, तो तब चलती नहीं थी इतनी।
हम्म।
And I didn't see the Rocky because पापा कहते थे तू घबराना तो मेरा रॉकी है, जब मैं अच्छा काम करता था कभी कभी, पर मुझे नहीं बनना था जैसे घर घर जाके वीडियो टेप के पैसे लेके आओ साइकिल पे, और मैं बहुत चिढ़ जाता था कि आंटी इतना ज़्यादा डोमिनेट करती थी मेरे को, <laughs> चल मारा था नो, एंड लाइक अच्छा ठीक है ठीक है आंटी मैं जा रहा हूँ। तो पीपल नेवर यूज टू के ना दस रुपये पाँच रुपये का आई थिंक किराया था, दस रुपये की दो दिन का ऐसे होता था जैसे टिपिकल, कोई देता नहीं था मेरे को।
हाँ। हम्म।
<laughs> मैं इतना यूजलेस था, मैं भी कहता टेप वापस कर दो आंटी, पैसे बेशक मत देना, पापा मुझे डांटेंगे।
ओह my God.
नई पिक्चर है तो बहुत जगह पे दिखानी पड़ती थी इस टाइम पे, याद है।
हम्म, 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 हम्म।
तो उससे बचने के लिए मैंने कहा मुझे बिज़नेस शुरू करना अपना।
अब बहुत छोटे थे आप, चौदह पंद्रह साल, सिक्सटीन।
सिक्सटीन सेवनटीन तो एक अमृतसर क्लब है, वहाँ पे केटरिंग थी, मैंने उसमें हाथ बटाया, मेरे को सात सौ रुपये मिले, कभी नहीं भूला। मैं मम्मा के लिए पिंक कलर का रेडियो लेके आया था ताकि मम्मा को रोज़ रात को लता जी सुलाएं। तो that is my business starting, my my dream starting. Ambitious नहीं था, तो मुझे लगा था कुछ करना है, पैसे के लिए भी करना है, फैमिली के लिए भी करना है, नाम के लिए भी करना है। तो लगा किट्टी पार्टी हाउस खोल लोगे तो काम हो जाएगा आप लोगों का।
हम्म, फिर आपने एक हाँ छोटा सा एक स्पेस शुरू की, किटी पार्टी हाउस।
घर के पीछे ही थी, घर के पीछे ही थी, वहाँ पे एक ब्यूटी पार्लर था, तो वो छोड़ के चले गए।
हम्म।
तो फिर मैंने बाजी को बोला, मैं कहा बाजी हम यहाँ पे किटी पार्टी कर सकते हैं, बिज़नेस शुरू करने के लिए कुछ तो पैसे चाहिए। गर्मियाँ थी, मैं कभी नहीं बोलता, नाइनटीन नाइन्टी की। तो हम विवेक पब्लिक स्कूल में भटूरे छोले रिसेस में दे दे जाते थे बच्चों को बेचने के लिए। We failed in that also. हमसे बच्चों से पैसे नहीं लिए जाते थे वहाँ पे।
आ, आप घर में छोले भटूरे बनाते थे, केटरिंग करते थे
हाँ, घर में बीजी का हाथ इतना मैजिकल था, जो खाता था पागल होता था। तो हम बीजी कहते क्या बच्चों से पैसे लेना, ये कौन सा बिजनेस होता है। पुप्पू, पापा का नाम पुप्पू था, पुप्पू यार क्यों हो बिजनेस, बच्चों की पैसे लवा सी बच्चों को लो, लाइक वंड दो। तो भी पापा कहते this should be called Lawrence Garden charity, not Lawrence Garden caterers. तो फिर वही स्कूल में उन्होंने टीचर ने कहा कि हमको सर्दियों के लिए स्वेटर चाहिए, तो बनाएंगे आप। तो फिर मम्मा और मैंने कहा हाँ बनाएंगे। तो मैंने स्वेटर बुनना सीखा, तो बहुत स्पीड पे स्वेटर बनाए थे हमने, सात सौ अस्सी स्वेटर बनाए थे, दस हज़ार रुपये करीब तो ऊपर बना था हमारा उस ज़माने में, दस हज़ार।
उस ज़माने में। दस साल बहुत बड़ा अमाउंट।
और फिर उसका ही हमने लिया था, मेरे को अभी भी याद है वो लिस्ट जो थी, एक साइन बोर्ड बनाया था। और आपको तो पता ही है अमृतसर में वैसे तो है इंग्लिश स्पीकिंग स्टेट, कभी कभी नौ बजे के बाद, बट <laughs> वो किसी ने नौ बजे से पहले लिखा था जी ए आर डी एन, हो गया काम आपका, गार्डन बन गया।
गार्डन गर्दन
और हमने किसी ने नोट भी नहीं किया था। मेरा भाई आया, तब मेरा भाई इंजीनियरिंग पढ़ा था, वहाँ पर मज़ा आता था।
इंडिया में अभी भी ऐसे बोर्ड्स बहुत मिलते हैं।
तो मेरा भाई कहता ये स्पेलिंग किसके है, आपने नोट नहीं किया, गलत स्पेलिंग लिखा है। तो हमने कहा कोई बात नहीं, तो मैंने ब्रश लेके ई उसके ऊपर लगाया था। मेरे को I never, few things in your life you never forget. फिर उससे बिजनेस शुरू हुआ था, पतीले, तंदूर, जो बेसिक पौनियाँ, कढ़ाइयाँ, वही छः चीज़ें आती थी बनानी मेरे को।
क्या क्या बनाते थे तो? छोला।
भटूरे, भटूरे छोले तो एक ही तरह के बनते हैं, वही कुलचों के साथ भी और भटूरे के साथ भी, और पनीर पकौड़ा और स्प्रिंग रोल बहुत खाते हैं वहाँ पे लोग।
हम्म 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 हम्म।
किटी पार्टी में स्पेशली आंटी है, बड़ा तंग करती थी मेरे को, बाप रे। प्यार भी बड़ा करती थी पर पैसों के लिए बहुत तंग करती थी। उनको पता था मुझे खींच सकती हैं वो। तो मैं, पापा बड़ा हंसते थे कभी कभी कि कैसे बातें करती हैं आंटियाँ तेरे साथ। मैं क्या आंटी आपके आठ लेडीज़ थे, कहते आठ नहीं थे हम सात थे, एक का व्रत था और फिर छः थे, ये लड़की छोटी है इसके पैसे नहीं देंगे। मैं क्या छोटी आपसे लंबी है आंटी, आपसे ज़्यादा खाना खाया उसने, तू नज़र मत लगाया कर, देखो पांच लोगों के पैसे लेने दे ले, नहीं तो देखो पैसे नहीं देंगे।
My God.
मैं कहता पापा मारेंगे आंटी मत करो ऐसे मेरे साथ। But see that was my training ground.
हाँ, एक्चुअली
हम लोग चीज़ देखते हैं कि उसको जो हो रहा है उसको ही सोचते हैं यही असलियत है। लोग ये नहीं सोचते कि ये कोई चीज़ की नींव भी हो सकती है।
सही बात।
अब मैं कभी भी दुखी नहीं था, मैं वहाँ पे बड़ा खुश रहता था। कभी कभी आठ आठ किट्टी पार्टी कर लेता था आंटियों की।
हम्म।
मम्मा कहते थे कैसे कर लेता है, मैं कहा कोई बात नहीं मम्मा देख लेना सबका।
वो आ गई सारी स्किल्स आ गई वो स्किल डेवलप।
हाँ, पर किसी का मेन्यू भूल गए, किसी का खाना भूल गया, बड़ी डांट पड़ती थी मेरे को। <laughs>
तो मतलब उसके साथ साथ पढ़ाई कर रहे थे तो बहुत एवरेज ही मार्क्स तो ज़्यादा क्या ही आए होंगे फिर ट्वेल्थ बोर्ड में या।
कोई मुझे इंटरेस्ट नहीं था पढ़ाई में, कोई इंटरेस्ट। मेरा भाई वाज टॉपर, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं था पढ़ाई में। बट वो इसलिए कि मम्मा वगैरह कर रहे थे and I was like a big support system for them. फिर मेरे चाचा जी आयरलैंड में रहते थे, अब वो फ्रांस में रहते हैं, तो वो आए अमृतसर, तो उन्होंने देखा, कहते you have been gifted with an artist. तो सारे कहते आर्टिस्ट कब से बन गया?
हम्म।
कहते आर्टिस्ट तो है, देखो कैसे खाना बना के सर्व भी कर देता है, सबसे हंस हंस के बातें कर रहा है बाहर, और पैसे भी ले रहा है अपनी तरफ से, तो बिजनेस ही कर रहा है ना। बेशक आप लोगों की नज़रों में आपको लग रहा है कि क्या ये है, क्या बिजनेस, हमको समझ ही नहीं आ रहा। कहते हैं देखो लोग जो एक बार खाते हैं वो रोज़ हमेशा वापस भी आ जाते हैं। He has a gift. कितने प्यार से बात कर रहे हैं वहाँ खड़े होकर सबके साथ, और कितना प्राउडली खाना बनाता है। कौन से लड़के बना रहे हैं खाना जो मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं। तो इसको फॉर्मली एजुकेट करना चाहिए आपको।
अच्छा, वहाँ से ये हुआ कि पढ़ा जाए।
फॉर्मली तो हमारे घर वालों को तो कुछ समझ नहीं आया फॉर्मली एजुकेट का क्या मतलब है। भटूरे बनने हैं तो भटूरे बनने में क्या डिग्री का क्या फ़र्क पड़ेगा, बड़े भटूरे बन जाएंगे। <laughs> हमारे तो घर में डिस्कशन नहीं हो रही थी, तो क्या हो जाएगा उससे, तो हम एनालाइज कर रहे थे। तो फिर वो दिल्ली लेके गए मेरे को, तो मौर्य शेराटन में गए हम लोग फॉर द फर्स्ट टाइम, और वहाँ मैंने पहली बार खाना देखा, पहली बार फाइव स्टार होटल देखा, पहली बार देखा कि एक रेस्टोरेंट में एसी है, ठंडा बिल्कुल, कुछ नहीं देखा था मैंने। और फिर वहाँ बूफे देखा, ट्वेंटी फोर आवर्स बूफे था। मैंने पहली बार पेस्ट्रीज देखी, मुझे तो सिर्फ पाइनएप्पल आती थी और चॉकलेट आता था ब्लैक फॉरेस्ट में, तो दो ही, इतनी वैरायटी सब कुछ सामने।
केक, हाँ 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 हाँ।
और फिर मैं बड़ा रोया वहाँ पे बूफे देख के, वहाँ ऊंची ऊंची बच्चों की तरह कि मैंने इतना सुंदर खाना कभी नहीं देखा, ये कैसे बनाते हैं।
रोया क्यों? वाह।
मतलब इट्स लाइक ऑलमोस्ट लाइक एक बच्चा फिल्म मेकर बनना चाहता है और उसने सीधा सत्यजीत रे की फिल्म देख ली, उसको बिलीव नहीं हुआ कि ये असलियत है कि फिल्म है।
हम्म।
वो हुआ था मेरे को देख के उस दिन। और शेफ्स ने शेफ कैप पहन, अमृतसर में थोड़ी पहनता था शेफ कैप, <laughs> तो हमारे तो ऐसे खाना बना, वेटर्स भी नहीं यूनिफॉर्म पहनते थे हमारे तो। तो वैसे देख के सब यूनिफॉर्म में, कैन आई हेल्प यू, ऐसे इंग्लिश बोले सब ऐसे। I was like, I was mesmerised, I was like this is the world where I belong.
एंड मेरे चाचा जी को अभी भी मैं बात करते हुए हंसते हैं मेरे पे। मैं कहता हूँ सब आपकी वजह से शुरू हुआ। उस दिन ना देखा होता मैंने चांद तो ना मुझे पता होता चांदनी होती क्या।
आपको पता है विकास क्या लग रहा है? एक होता है खाने से हम सबका रिश्ता है कि खाना है, कुछ सबके पसंदीदा डिशेस होते हैं कि हाँ भाई मुझे ये पसंद है, मुझे वो पसंद है, बट आपका ना उससे बहुत ऊपर लग रहा है। और हमेशा से शायद बचपन से you were destined to do this, क्योंकि जिस तरह से आप बात कर रहे हैं या पेस्ट्री देखकर आपका, आपकी जो आंखें अभी भी चमक गई, वो रिश्ता बड़ा अनकॉमन है, बड़ा अनयूजुअल है। आज आपको एज I said कि जब पीछे मुड़ के देखते हैं तो आपको लगता है मैं यही करने के लिए बना था।
मुझे लगा था ये एक बार कि कितनी दुनिया में कॉम्बिनेशंस होंगे कि इसकी वजह से मैं यहाँ खड़ा हूँ इस किचन में, and you managing and you can win a Michelin star, you are so close. तब लगता था, तब मैं पागल हो गया था बिल्कुल, मैं सच बोलूँगा, मैंने सबसे डिस्कनेक्ट हो गया था मैं सारी दुनिया से। लगन लग गई थी मीरा वाली कि मुझे ये लेना है, क्योंकि अगर मैं नहीं जीत पाऊँगा तो फिर जो कॉलेज में एक तस्वीर थी लाइब्रेरी में, उसमें सब गोरे शेफ्स थे, वो हम सिर्फ गोरे शेफ्स को देखेंगे, हमें कोई नहीं देखेगा, क्योंकि मेरे जैसा कोई नहीं दिखता उस प्लेटफॉर्म पे।
कि ये लेना है
मुझे ये जीतना है। ऐसे अगर आप फिल्म्स बनाते हैं, एक्टिंग करते हैं, तो आपको ऑस्कर जीतना है, राइट? सबसे बड़ा अवार्ड, सबसे मुश्किल अवार्ड, सबसे क्रेडिबल अवार्ड। इतना मुश्किल है उसका प्रोसेस, कितने फिल्टर्स एंड लेयर्स हैं उसकी वोटिंग में। मिशलिन का भी यही होता है। तो बहुत डरा हुआ था मैं कि अगर मैं हार गया तो, एंड I knew मैं, my grandmother was 94 और उनके लिए जीतना था मेरे को, उनके जीतते जी जीतना था मेरे को। October fifth two thousand and eleven I got the Michelin, she first time, and on November sixteen same year she passed away.
That was the first, पहला।
She saw me winning the Michelin, she also saw me hosting MasterChef.
क्या बोली थी वो? Did she say something special to you?
उन, उन्होंने जो बात बोली थी वो मेरी लाइफ का सबसे बड़ा मंत्र है। जब मैंने उनको बोला तो मैंने पापा को फ़ोन किया जब मिशलिन अवार्ड का अनाउंसमेंट हुआ, तो अमेरिका में तो पागलपंती थी कि इंडियन लड़का, मतलब बड़ी बात थी। I was one of the first first person of colour in America to win इतना बड़ा अवार्ड खाने के लिए। एंड घबराहट भी थी कि मतलब जो सोचा था वो पता नहीं किसके आशीर्वाद थे कि आप वो भी कर गए। तो मैंने उनको फ़ोन किया तो बीजी ने कहा कि मैंने बताया, बीजी आपको बताया था मैंने एक अवार्ड, तो उन्होंने बोला था कि जो ताज है ना चौबी घंटे सिर ते नहीं पांदे, पिट्ठां टुट जांदियां, which means that you don't put your crown on your head 24 hours, it's gonna break your back.
My God,
कि मुझे पता है तुझे कितनी दर्द थी, कितनी भूख थी, तुझे कितना इंसल्ट किया गया था कि फ्रांस में भी जाके कहते मुझे कहा भी नहीं तब भी मुझे पता था तेरी बहुत बेइज्जती की इन लोगों ने, मुझे पता था क्या जलील किया होगा कि मेरा बच्चा अकेला वहाँ पे इतनी बड़ी दुनिया से लड़ रहा है। She felt more than my mother and my father because every time I went back she told me, तू, तू किसने किया तुझे ये, किसने मेरे, मेरा चिराग बुझा दिया, किसने किया तुझे ये? And I said, Biji, what do you mean? I'm पूछ रहा, बीजी कुछ नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। नहीं,
आप दुखी दिखते होंगे उनको।
दुख ही नहीं, उसको पता था कि बहुत दर्द में है, कि छल्ली छल्ली मेरे बेटे को कर दिया है, कि टूट गया है बच्चा मेरा, पर एक्सेप्ट नहीं कर रहा डिफीट। तो she asked me who did this to you, मैं कुछ नहीं बोलता था। एंड I said कि I won the Michelin star. She said Taj, Taj की बात इज़ अमेजिंग। उसका मतलब था स्टे हम्बल, स्टे ग्राउंडेड, ये तेरे को पहचान दी गई है क्योंकि तुझे और बहुत काम करना है इसके बाद, ये तेरे लिए ज़रूरी था, हमें पता है, बट ये तेरी शुरुआत हुई है जर्नी की।
हम्म, हम्म। और इसके लिए घमंड मत करना आप।
And that is my motto of my life, that you don't celebrate too much success and you don't cry too much on your failures and defeats, because you got to con- constantly find new ways to do new things.
संभाव। Beautiful. मैं एक्चुअली भूल गई हूँ कि मैंने सवाल क्या पूछा था। इतनी खूबसूरत बातें विकास कर रहे हैं कि मुझे लग रहा है हाँ, you, you were made to, आप डेस्टिन्ड थे आई थिंक शेफ बनने के लिए।
आपने आपने बोला कि बिकॉज ऑफ हर।
एक चीज़ लेकिन विकास मैं कहूँगी, because you and I belong to the same generation, आज शेफ को हम बहुत एक यू नो एक अच्छे प्रोफेशन, ग्लोरीफाइड प्रोफेशन की तरह देखते हैं, लेकिन जब हम और आप बड़े हो रहे थे और तब अगर कोई बच्चा अपने पेरेंट्स से कहे कि मुझे शेफ बनना है, तो, अ, पैर-, मैंने, मैंने सुना है, देखा है कि बड़े ह्यूमिलेटिंग तरीके से लोग बात करते थे, क्या है बावर्ची बनोगे, खाना बनाओगे, ये करोगे, स्पेशली लड़कों के लिए। आपके घर में कितनी खूबसूरत बात है कि वो नहीं किया गया, आपको डिस्करेज नहीं किया गया,
बीजी से डरते थे सारे,
और बीजी आपके सपोर्ट में खड़ी थी,
बीजी की इज्जत बहुत ज़्यादा थी, तो उन्होंने कहा था खुश तो है
लेकिन बाकी लोग, रिश्तेदार, मोहल्ले वाले सब, एक टैबू था ना उस समय लड़कों का वो तो कुकिंग को लेकर, वो आपने फेस किया?
बहुत साल तक। तो फिर भी एक बोलता था कि, अम, ठीक है करने तो फिर कोर्स, इसके बाद तो फिर पापा की दुकान पे बैठना है। So you know those things. And वो सुनता था मैं बहुत सारा, पर मुझे पता था कि एंड क्या कर लेगा, अमेरिकन प्रेसिडेंट के लिए खाना थोड़ी बनाएगा, ये भी बोला था मेरे किसी ने हम्म, कि क्या, क्या कर, तरक्की क्या कर लेगा।
माय गॉड,
तो I am like wow.
कर लिया।
Uh, but you know, it also, you see that where we come from, you know, people, uh, the, the, the courage to dream, there's a very hard courage, very easy to philosophical बोलो, आंखें खोल के सपने लो, ये करो, बट एक प्रैक्टिकल करना, एक चीज़ को फाइनेंशियल वायबिलिटी करना, उसको ग्लोबल लेवल पे लेके जाना और कितने लोगों को इकट्ठा करके अपने साथ टीम्स इकट्ठी करना। I don't know anyone there, सबकी टीम्स इकट्ठी करना, आपने कहा ये मेरा कल्चर है, ये मेरा रेस्टोरेंट है और ऐसे हम सर्व करेंगे। तो you know it's, it's all, there is a lot of dark side to it. अच्छा है, मैं हो सकता है मैंने कभी ना लिखूँ उसके बारे में because I don't want the kids to feel the darkness overpowers I want them to feel the light overpowers एक कमरे में कितना ज़्यादा अंधेरा चाहिए कमरे को डार्क करने के लिए और छोटी सी एक माचिस एकदम लाइट कर देती है। So I want them to feel कि माचिस है इसमें। You know एक ही प्रोफेशन है दुनिया में जहाँ पे लोग आपको आपकी माँ के साथ या दादियों के साथ कंपेयर करते हैं राइट right? और अपनी खुशी के मोमेंट के साथ कंपेयर करते हैं। कभी कभी कोई आएगा खाना खाएगा you know it it reminds me जब मैं बच्ची थी छोटी सी and you looking at them they are eighty और वो कह रहे हैं ओ my God इतनी प्योरिटी के साथ तो मेरे से दादी का बनाती थी खाना।
हाँ। ये वही स्वाद है। लेकिन मुझे लगता है बच्चों को या यंगस्टर्स को ये भी समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर लाइट चाहिए तो एक डार्क टनल से कई बार गुजरना पड़ता है, वो बहुत ज़रूरी है।
एब्सोल्युटली
आपका जो ये लॉरेंस गार्डन वाला एक्सपीरियंस था, उसमें बहुत सारे स्ट्रगल्स थे, जब एक बार सब तोड़ दिया गया था, वो कब हुआ था? आपकी ट्रेनिंग से फॉर्मल ट्रेनिंग से पहले या बाद में?
तो I trained in Manipal and I didn't go home छुट्टियों में बहुत कम जाता था मैं। तो I got opportunity to work with Taj Intercontinental Delhi I worked in Mughal Sheraton in Agra then I went to Kathmandu to train in Soaltee Oberoi's and then I worked in Bombay Sea Rock Sheraton था यहाँ पे 92 में, वहाँ पे। और फिर मैं जब वापस कॉलेज गया तो फिर मेरी जॉब लगी लीला कैम्पेंस्की होटल में। तब कैम्पेंस्की था in 94 to 95 and then 95 मुझे लगा कि मैं घर गया दिवाली पे और मैंने देखा कि बैंक्वेट चल रहे हैं मेरे छोटे मोटे जैसे भी थे। मम्मा इतनी ज़िद से उसको चला रहे हैं कि अम्मा बंद करो, मेरी नौकरी लग गई है। कहती नहीं, ऐसे नहीं, तूने छोटा सा बूटा लगाया था, मैं इसे मरने नहीं दूंगी।
वही जो आपने वो किटी क्लब शुरू किया था उस
वो लोग आने शुरू हो गए थे। मम्मा कहते थे छोटा सा मेरा बच्चा है, तूने क्रिएट किया है, इसे मैं ज़िंदा रखूँगी। And when I saw my mother, तीन दिन के लिए था वहाँ पे मैं, तो उसके बाद बॉम्बे आए नहीं। मैं कहने यही रन करूँगा मम्मा, यहाँ से हम बड़े होंगे। So then I started expanding it and everything and in 2000 that incident happened where the government officials came and सब कुछ तोड़ दिया।
उसको तोड़ दिया। और कितने साल का था वो? नाइन नाइन्टी वन आपने बोला ना?
दस साल, दस साल की मेहनत flat. Dark day but it was also interesting. जब आप पीछे मुड़ के देखते हो कि कैसे मैं बच्चों के साथ चिल्ला रहा था कि पापा को आने दो, पापा को आने दो। तब सेलफोन्स नहीं होते थे, तो शादियों का टाइम था, तो केटरिंग चल रही थी बहुत सारी, साय जब होते हैं ना, तो पापा किसी अपने रिलेटिव की वहाँ पे गए होते सुबह के मॉर्निंग सेरेमनी पे, and this people came and they said के ये इलीगल है सब कुछ, और मैं कह रहा हूँ पापा को आने दो, पापा को पता है, प्लीज़ पापा को। और मेरी पार्टी चल रही थी और मैं खाना बना रहा था, तो मैं वो कर रहा हूँ और ये बाहर से टूटने की आवाज़ आई और मैं जब बाहर भागा, I froze and I am just keep kept yelling, पापा को आने दो प्लीज़, पापा को आने दो प्लीज़, मेरे पापा से बात करो प्लीज़, डोंट डू दिस. तो वहाँ छोटी सी पार्टी चल रही थी, वो औरतों की बच्चों की चीखों की आवाज़ें, और जब शीशे के काउंटर नहीं होता जब पे ग्लास लगे होते हैं कोल्ड ड्रिंक के, तो जब वहाँ पे पीस गिरा एक तो सारा शीशा ही शीशा वहाँ बिखर गया। And I was like crying and I was telling all the customers please I am sorry, मुझे नहीं पता क्या हो गया, मुझे नहीं पता क्या हो रहा है। And then I was little heartbroken, a lot heartbroken. And then मुझे लगता है कि रास्ता जब बंद होता है तो एक छोटा दरवाज़ा बंद होता है तो क्योंकि बहुत बड़ा एक शहर खुल रहा है आपके लिए।
वो आपको शायद वहाँ से अप्रूट करने के लिए हुआ था, शायद कि वहाँ से हटाने के लिए।
पर सम डेज you feel के भगवान इतनी दर्द क्यों देता है किसी को, क्या कहता है कि उसमें सहने की शक्ति होती है तभी उसको दर्द देता है इतना। But that day was very difficult for me and that night was very long for me. And मेरे भाई ने भी कहा, मेरी मम्मा ने भी कहा, मेरी sister, my sister used to love New York, तो उसने कहा अगर जाना ही है ना तो इतने बड़े शहर में जाओ, इंडियन खाना ही करना है ना, वही शौक है ना, तो वहाँ पे क्यों नहीं करना। तो तब you know it was like an impossible for somebody, इसको ए बी सी डी नहीं पता अमेरिका की, कुछ नहीं पता था मेरे को।
इंग्लिश बोलनी भी नहीं आती थी ठीक से।
इंग्लिश तो मतलब जो आती है पंजाबी स्टाइल में वही आती है, जो किसी को आपस में बात कर सकते हो, गोरों के साथ थोड़ी बात कर सकते हो इंग्लिश में। <laughs> तो I went to New York and yeah, but मुझे इस बात का अफसोस नहीं है कि उस मैं गया कैसे। मुझे इस बात का अफसोस रहेगा कि मैंने उस दिन बदतमीज़ी की थी अपने आ, मम्मा के साथ। मैं कहा उसका दर्द है हमेशा,
जिस दिन ये टूटा था उस दिन,
क्योंकि वो थे नहीं वो पापा, मुझे पता नहीं था किसको ब्लेम करूँ। पापा पे कुछ नहीं बोल सकता, मम्मा पे मैं चिल्लाना शुरू हो गया
कि आप थे नहीं, आप इसलिए हो गया सर।
हम्म, तो मेरे को उसका बहुत दर्द है। मैं मम्मा से बहुत बार माफ़ी मांग चुका हूँ उस बात की। I am sorry मम्मा, मैं कभी ऊंची आवाज़ में बात नहीं करता, बट उस दिन मुझे लगा कि मैं my child has been taken away from me. मेरा बच्चा था वो, मैंने हाथ से उसे हाथ से बीज लगाया था वो,
सडनली सब खत्म।
सब कुछ ही टूट गया। And back to becoming a like a server, a waiter, a cleaner, a line cook, a helper, from being owner of
हाँ, चाहे छोटा सा ही रहा होगा लेकिन अपना बैंक्वेट हॉल जो भी था वो अपना।
caterings बहुत बड़ी होती थी हमारी, क्योंकि नाम बहुत था ना, क्योंकि आप बाहर से ट्रेनिंग करके आए थे तो नाम बहुत था।
अच्छा, मतलब अच्छा पैसा ठीक ठाक कमा रहे थे।
हाँ, मतलब सौ एम्प्लॉयज़ थे, सौ एम्प्लॉयज़ थे सब
वो रातों रात मतलब सब खत्म। My God.
बट वही मैं बार बार वही कह रही हूँ ना कि पीछे जब मुड़ कर देखेंगे तो ऐसा लगेगा ना कि अगर वो नहीं टूटा होता तो आज आप ग्लोबल सेलिब्रिटी शेफ नहीं होते शायद, आप वहीं अमृतसर में काम कर रहे होते।
पर खुश तब भी होता। <laughs> This was a gift to me. It was a turning point of my life, my career. जब लोगों ने सुना कि मैं छोड़ के जा रहा हूँ अमृतसर, जब मेरा वीज़ा लग गया, तो बहुत लोगों ने कहा कि वहाँ पे क्या करेगा, नौकर होगा सबका। मैं कहा हाँ, अगर बेस से शुरुआत करनी है डिग्निटी के साथ। फिर बीजी ने बोला कि हमारा नाम ऊंचा रखना, तो कुछ you don't want to do anything wrong. So वहीं पे वो जो अमेरिका जाके फुलके बना दो, किसी घर में जाके रोटियाँ बना दो, सब्जियाँ बना दो, क्लीनिंग कर दो, वो वैले पार्किंग कर दो, साइन पकड़े खड़े हो जाओ,
सारे काम किए आपने।
हाँ, मतलब पाँच डॉलर घंटे का मिलता था, साइन पकड़े खड़े हो जाओ, मतलब अगर आप चार घंटे खड़े हो बीस डॉलर मिलते हैं। वो मतलब you were learning the survival. Banquets में काम कर लो, क्योंकि पहले नाइन इलेवन से पहले था ये, people don't understand that Richa, कि नाइन इलेवन से पहले था, तो कहीं पे जाओ। And I was much younger looking and जाके शेफ प्लीज़ मुझे कुछ करवाओ, हेल्प कराओ, ये कराओ। तो I started working in banquets and everything. I used to make good money, but I was happy.
आपकी अमेरिका के लाइफ के बारे में बात करूंगी, लेकिन अभी इंडिया के दो तीन छोटे छोटे वो रह गए हैं चैप्टर्स। एक तो वो मैं आ, सुन रही थी तो बड़ा इंटरेस्टिंग लगा कि जब ये आपका लॉरेंस गार्डन में तंदूर, एक तो पापा ने तंदूर ला के दिया था और जब बारिश होती थी तो आपकी माँ छाता लेकर खड़ी होती थी, वो मैं चाहती हूँ थोड़ा बताएं, वो मुझे बहुत सुंदर लगा था।
तो सब लोग पूछते थे कोई डर नहीं लगता इतने बड़े रिस्क लेता तो, like you know you're like for many people in their life time to get one Michelin star और to reach this status and to be published author और राइटर, फिर फिल्म नहीं बनानी है, डॉक्यूमेंट्री बनानी है, सब कुछ करना, डर नहीं लगता फेल होने के लिए। मैं क्या <clears throat> एक ऐसा इंसिडेंट है मेरी लाइफ में, जब भी मैं डरता हूँ मैं वो सोचता हूँ। लॉरेंस गार्डन में पार्टी चल रही है और लाइट चली गई क्योंकि बहुत अंधेरी और बारिश आ रही थी, जुलाई का महीना था, किचन के ऊपर छत नहीं थी बैंक्वेट्स में, तो तंदूर जल रहा था वहाँ पे, तो मैं तंदूर की छोटी वाली रोटियाँ जो होती है वो लगा रहा था। तो बीजी साइड पे खड़े थे, गंदी सी छाता लेके, मतलब स्टीम तो आ ही रही थी हर जगह से, तो पार्टी तो बिल्कुल फेल ही हो चुकी थी उनकी, कोई सेलिब्रेशन थी, तो उनकी लाइट आ रही है जा रही है आ रही है जा रही है। तो वो आए अंकल और बड़ा चिल्लाए मेरे पे कि दोबारा से तो आना नहीं, हम सबको बोलेंगे यहाँ पे खाना मत करने आना, इनके पास तो जनरेटर भी नहीं है, लाइट नहीं चल रही। I was not paying attention, क्योंकि किचन में ही थी हमारी लगी होती इमरजेंसी लाइट, एक बैटरी होती है उसकी ट्यूब थी, क्योंकि किचन की लाइट हैज़ टू बी ऑन। तो मैंने कहा मैं सर आप प्लीज़ चिल्लाओ मत, मैं अभी देखता हूँ। तो मैं ऊपर गया जहाँ पे जनरेटर पड़ा था, तो बिल्कुल टेरेस पे अंधेरा और बिजली गरजी थी, और मैंने देखा बारिश तूफान, मम्मा कोने में खड़े हैं जनरेटर के पास, और जब भी लाइट नीचे बंद होती है मम्मा प्लग को ऊपर कर देता है,
और खुद बारिश में भीग रही थी।
मम्मा बारिश में कर देता है। तो मैं देखा तीन बार, मम्मा ने मुझे नहीं देखा, मम्मा ने दो तीन बार मैंने देखा कि जब नीचे से लाइट ऑफ होती है तो नीचे कुछ चिल्लाता था, वो लाइट चली गई, फिर मम्मा फिर जनरेटर को वो ट्रिप कर जाता था हैवी लोड से। सो मैं हमेशा कहता हूँ कि मुझे रिस्क से डर इसलिए नहीं लगता क्योंकि जब भी सब कुछ चला जाएगा, अंधेरा होगा, मेरी मम्मा फिर कोई स्विच ढूंढ लेगी मेरी लाइट ऑन करने के लिए। वो मेरी लाइफ का एक gonna be one very important. May God bless her with long healthy life. उनको समझ तो आती नहीं इतना मैं करता क्या हूँ अपनी लाइफ में, <laughs> पर उनको वो, वो खुश हो जाते हैं कि at least he is representing Punjab Kesari में आ गया बस।
सिंपल है बहुत। <laughs> पंजाब केसरी में आ गया। अच्छा, जब आपने ये मन बनाया कि फॉर्मल ट्रेनिंग जो आपको पता नहीं था, चाचा ने बताया, फिर मणिपाल ही क्यों जाना है और वहाँ पर भी आपका एडमिशन बड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से हुआ।
आईटीसी, आईटीसी के होटल में ही मैंने बुफे देखा था और वहीं पे जो उनका मैनेजर था रिसेप्शन पे, तो मैं तो बच्चों की तरह रोना शुरू हो गया।
हाँ। हाँ।
तो मेरे उन्होंने बताया कि मतलब क्या हो क्या गया है, you know I don't remember most of it very clearly क्योंकि मैं, मैंने कभी इतना सुंदर जगह नहीं देखी थी कभी। यू नो हमको अमृतसर के रेस्टोरेंट्स वगैरह पता थे बेचारे, जैसे हम हैं, जैसे everything was humble, but food फिर भी अमृतसर का बेटर है दिल्ली वालों से, और उससे कोई इनकार नहीं कर सकता। <laughs> Amritsar is Amritsar and we have to embrace it.
Amritsar मैं अभी तक गई नहीं हूँ, मुझे जाना है। <laughs> आप इंटरव्यू तो नहीं बंद कर दोगे कि अमृतसर नहीं गई?
नहीं, तेरा साइन है ऊपर से, देखो गुरुओं ने बुलाया, हमारी बेटी आएगी। तो I was like, तो उन्होंने बोला कि हमारा भी कॉलेज है होटल मैनेजमेंट का, अभी शुरू हुआ है आईटीसी का, welcome group graduate school of hotel administration Manipal में। घर जाके बोला, वो कहते हैं मणिपाल क्या होता है, मैंने कहा साउथ में है, तो तू मद्रास चला जाएगा। हमारे घर वालों को जितना, हाँ जितना पता था बेचारों को उन्होंने उतना ही बोलना था।
साउथ मतलब मद्रास।
तो हमने पता पुता किया, तो कहते हैं ऐसे दिल्ली में ऐसे इंटरव्यू होती है, फिर उसके बाद आपको अप्लाई करना पड़ता है, फिर आपकी जो मेन इंटरव्यू होती है मणिपाल में होगी। रिटर्न इंटरव्यू पास हो गया, टेलीग्राम आती थी तब कि आपका बेटा पास हो चुका है तो अब आपको मणिपाल इस तारीख को आना होगा।
हम्म हम्म।
हमको पता नहीं घर वालों को मणिपाल आएगा, हमें हमको समझ ही ना आए किसी को, कोई कह रहा मणिपुर है, कोई कहता यहाँ पे है। तो फिर मैं मणिपाल गया और वहाँ तीन लोग थे जिन्होंने मेरी एडमिशन की। तो जब बारी आई तो मैं बैठा उधर, मैं कहा हाँ जी सत श्री अकाल।
इंटरव्यू ले रहे थे।
तो मुझे लगा तब तक तो मुझे यही पता था कि सारी दुनिया भटूरे छोले और यही खाती है पनीर पकौड़ा, राइट। फिर उन्होंने मेरे से क्वेश्चन पूछने शुरू किए, तो मैंने बताया, मैंने कंप्लेंट जैसे आपको करा था, पंजाबी आंटी किट्टी पार्टी बड़ा तंग करती है मेरे को, हाँ इंटरव्यू बोल रहा हूँ।
ये इंटरव्यू में बोला आपने।
कहते हैं आपका क्या है, मैं कहा मेरा बिजनेस है, मैं तो बड़ा प्राउड बिजनेस ओनर हूँ मैं। तो मैं हंसता रहा, तो भी पूछते रहे, they were just playing around, I don't understood.
तो उनका बेटा और क्या आता है, मैं कहा पनीर पकौड़ा मेरे हाथ का खाओ। मैंने ये भी सीखा कि पनीर पकौड़ा के ऊपर टमाटर रखो और दो पनीर पकौड़ा को बेसन में डालो, फिर उसको ब्रेड के क्रम्बे होते हैं ना, क्रम्बे ही कहते हैं, क्रम्स को क्रम्बों में क्रम्बों में ऐसे करके करो और इसको फ्राई करो, आप खाओगे मेरे हाथ का आप हैरान हो जाओगे। और मैंने देखा, मैंने उस पर पुदीना रखना शुरू कर, चटनी रख दी बीच में, ताकि चटनी एक्स्ट्रा देने की ज़रूरत ही ना पड़े, वरना आंटी चटनी पैक करा कर ले जाती हैं। तो मैं ऐसे कर, मैं कहा जब बुफे लगता था मैं खड़ा हो जाता हूँ वहाँ पे, कोई आंटी का खाना तो नहीं पैक कर रही, मैं उनका सब कुछ बता रहा हूँ। अब please, everybody has to accept it.
It's so innocent.
I am just 18, you know, it's it's a young kid who is just trying to say कि
हाँ, and so innocent. उसको मैनिपुलेट करना नहीं आ रहा।
वो इतना प्राउड फील करता है कि उसको छः चीज़ें आती है बनानी। छोले बीजी कहते हैं, छोलों में ना चाय का पानी देना ज़रूरी होता है, वरना काले चिक्कड़ छोले नहीं बनते। अब मेरी बीजी के हाथ के छोले खाओगे, अब मैं बता रहा हूँ, मुझे लग रहा है यही बनता है दुनिया में, मुझे I have no idea. फिर मैं कहा आपके होटल गया, मैं उनको लगा उनका ही होटल है, वहाँ पे तो क्या साफ़ कपड़े पहने होते सबने, मैं अपनी बातें बता रहा हूँ उनको। तो उन्होंने फिर मेरे को कट कर कर, बच्चे अगले साल आना तैयारी कर, एकदम कट कर दिया। तो तब थे वहाँ पे प्रोफेसर प्रिंसिपल सुंदरेश प्रसाद। मैंने कहा मुझे मालूम था आप सब मेरा मजाक उड़ा रहे हैं कि मैंने बोला दस रुपये किटी पार्टी, तो आपने कहा तो उस पैसे से क्या करते हो, मुझे सब पता था, सब मेरा मजाक कर रहे थे। पर क्या होता है कि छोटे शहरों के बच्चे जो होते हैं कभी कभी उनको क्लाउन का रोल करना पड़ता है, ताकि उनको लगता है जो लोग हंस रहे हैं तो उनकी एक्सेप्टेंस है। तो मुझे लगा कि आपको हंसा रहा हूँ तो शायद आप मेरे को एडमिशन दे देंगे, जबकि मुझे ही पता है कि मैं काबिल नहीं हूँ, पर मैं आपके बिना भी एक एसी होटल खोल के दिखाऊंगा, which means a restaurant. I said this and I was really choking inside. अब घर से लड़के आ गया था मैं, तो मैं बाहर आया तो कॉलेज के बाहर एक छोटा सा सूवेज टाइप है, तो वहाँ पे ब्रिज सा बना हुआ था, वहाँ मैं बैठ गया साइड पे, तो मैं रो रहा हूँ। मैंने कहा किस मुँह से जाके घर कैसे, और पापा ने <laughs> जूता, मैंने कहा सब छित्तर घर में तैयार होंगे मुझे welcome करने के लिए, सब साइज़ों के छित्तर मेरे तैयार हैं घर में, और जो मेरी बेइज्जती होनी है, जो मेरा सबने हंसना है, मैं तो अपनी प्रॉब्लम्स लेके सो, सोच रहा हूँ कि मैं घर कैसे जाऊँगा।
कि अब घर कैसे जाऊं?
मैं सोच रहा हूँ कि मैं बोलूँगा मैंने रिजेक्ट कर दिया उनका, मैं अपने अपने दिमाग में प्लानिंग कर रहा हूँ, मैं उनको कुछ आता नहीं था, मुझे ज़्यादा कुछ आता था।
<laughs> मुझे अच्छा नहीं लगा।
तो I am just sitting and and then I see principal Sundaresh Prasad walking and he said what you doing here.
How innocent.
मैं क्या बस मैं अब अमृतसर जाऊँगा। तो कहते अंदर जाना चाहिए तेरे को, ट्रेनिंग करनी चाहिए, एसी होटल नहीं खोलना। मैंने कहा खोलना है सर। कहते फिर तो ट्रेनिंग करनी पड़ेगी बच्चे। तो वो कहते मैं ना सब कुछ सिखा सकता हूँ तेरे को, हम ट्रेनिंग सिखा सकते हैं, खाने के मैकेनिक्स सिखा सकते हैं आपको, हम ये जुनून नहीं सिखा सकते।
ये पागलपन नहीं सिखा सकते। मेरे को समझ नहीं आया कि मेरे को एडमिशन मिल गई कि नहीं मिल गई। मैं वहीं बैठा रहा। <laughs> कहता भाई गॉड मुझे ये नहीं बोला। कहता सच्ची में टफर है तू, तू एक्टिंग नहीं कर रहा, तू सच्ची में टफर है। <laughs> मैं तो कह रहा हूँ जा admissions college. And they gave me admission and I was eighty first student in my batch. And college में जगह नहीं थी तो मेरे को उन्होंने उडुपी भेज दिया रहने के लिए। हॉस्टल्स में कोई जगह नहीं थी मेरे लिए। And that is where my love affair of South Indian food started, not from my college but from Udupi.
Food started. Hmm.
Oof, for living.
ये मैं, ये ना मैं इसलिए बहुत आपसे कनेक्ट या रिलेट कर पा रही हूँ कि हम लोग जब छोटे शहर में पलते बढ़ते हैं ना, और मुझे फिर याद आता है मैं, मैं जब 96 में दिल्ली आई थी और कैसे कई लोग small town girl small town करके, तो एक वो अंदर जिद होती थी कि कुछ बनना है, कुछ बन के दिखाना है।
Yeah.
वो जिद छोटे शहरों के बच्चों में ही होती है मुझे लगता है।
Mm. I was giving a speech at Harvard University. तो सब लोग तैयार होके बैठे हुए वहाँ पे, mostly American Indians, Indian student बहुत होते हैं। मैं कहा, you know, it's amazing you people are thinking that after you graduate the entire world is going to be bowing to you. सच्चाई पता क्या होगी? जैसे आप पढ़ रहे हैं वैसे एक मिडिल क्लास गरीब घर से बच्चा struggle कर रहा है। वो हर पड़ाव को पार करेगा, हर सैक्रिफाइस, ना घड़ी देखेगा ना कुछ देखेगा, और सृष्टि उसके साथ होगी। मैं क्या, trust me, that child will beat you, that's your competition.
वाह, you said that.
या तो मेरी जो नई मूवी आ रही है शबाना आज़मी के साथ, उसकी पहली ओपनिंग लाइन ही है कि प्रेरणा, ये जो हम बीज लगा रहे हैं मिट्टी में, इनके पास छाया है, पानी है, मिट्टी है, पर जानते हो इतिहास कौन सा बीज लिखेगा? एक ऐसा बीज जिसके पास कुछ नहीं होगा, वो पत्थरों को तोड़ के अपनी जगह बनाएगा। तो लड़की पूछती है उसे पानी कौन देगा? वो कहता है सृष्टि, सारी सृष्टि, क्योंकि उस एक बीज की जीत में सबकी जीत है। उस बीज को जीतना ही होगा, शर्त यह है वो कभी हार ना माने। Isn't it true or not true? For all the people that you are that you'll have to, क्योंकि दीवार पे एक्सपेक्ट नहीं करते पेड़ कैसे निकला आया, कितनी struggle होगी उस बीज की, और सबकी नज़र वहीं जाती है कि यार ये तो मतलब सर्वाइवर है।
Absolutely. क्या बात, वाकई। और आपने बहुत सही कहा कि ऐसे बच्चे जाके आज हमारे यहाँ से अमेरिका और सब जगह डॉक्टर्स इंजीनियर्स जब जाते हैं तो उनकी स्टोरीज देखें।
देखिए ओलंपिक्स देख लें आप, ऑस्कर्स देख लें, मिशलिन देख लें, सब छोटे शहरों से आए हुए हैं।
एक और एस्पेक्ट बहुत important, then we'll move to America. आपने देश में दो बहुत बड़े राइट्स देखे अपनी आँखों के सामने। आपने 1984 राइट्स देखे और 92 में जब आप मुंबई में थे तो आपने 92 के राइट्स देखे। मैं डार्क साइड की बात नहीं करना चाहूँगी, लेकिन क्या होता है जब हम प-, बड़े हो रहे होते हैं तो कुछ इंसिडेंट्स की एक छाप हमारे ऊपर रहती है जो हमेशा रहती है। जब हर तरफ नेगेटिविटी हो रही है, राइट्स हो रहे हैं, दंगे हो रहे हैं, तब भी आपने बहुत, आपने ह्यूमन फेस उन राइट्स का देखा है। I want you to talk about that. और क्या सीखा आपने उससे?
ज़रूरी है, ज़रूरी है, ज़रूरी है भी।
I mean if you are comfortable.
84 हमारे जो घर के ऊपर एक कमरा था उसमें बहुत बड़े बड़े बर्तन थे। तो मैं पूछता था कि इतने बड़े बर्तन में किसकी शादी है, <laughs> लाइक नो टिपिकल। तब बैंक्वेट्स नहीं होते थे, तो बौजी बोलते थे कि मेरी मेरी बुआ जी बोलते थे कि ये जो बर्तन है ना, हम जितनी फैमिली जितनी शादियाँ हुई हैं सब यहीं से बर्तन लेके जाते हैं। मंदिर में प्रसादा बना है तो यहीं से बर्तन जाते थे। बीजी ने बड़े बर्तन इसलिए रखे हुए थे। पर ये बर्तन बहुत इनकी हिस्ट्री है। माय फादर टोल्ड मी, कहते हैं हमको कहा जाता था जब इंडिया पाकिस्तान की जो पार्टीशन हो रहा था तो बहुत Muslims in the side of Amritsar भी थे। तो when they were leaving to find new families or relatives in Pakistan before they take their daughters and families with them, तो मेरी दादी ने कहा था कि इनको मेरे पास छोड़ो, मेरी बेटियां भी हैं। तो वो भी पापा कहते थे कि हमें सुनने में आता है कि वहाँ पे बीजी बीजी ने कभी बात नहीं की, बीजी के लिए ये it was between her and her gods, it was not between humans. कभी बीजी के मुँह से बात नहीं सुनी। हम लोगों से बात सुनी थी कि बीजी ने इतने लड़कियों को अपने घर में शेल्टर दिया था कि मैं हूँ यहाँ पे, आप अपना बंदोबस्त करके आओ if you are moving towards Pakistan, border close होने से पहले।
और ये सब मुस्लिम बच्चियां थी।
और ये जो इनमें कहते खिचड़ी बनती थी शाम को सबके लिए। And I saw that, I was raised by that woman.
Blessed.
Look at the power God gave her कि मैं खड़ी होंगी आपकी बेटियों के लिए, everybody safe with me. So 92 के रायट्स में I was Sea Rock Sheraton and riots शुरू हो गए थे, तो मैं होटल में ट्रेनिंग कर रहा था रूम सर्विस। तो रूम सर्विस के खाना जो था लिमिटेड मेन्यू भी था, वो हमारे उस किचन से जाता था। एंड then छोटा किचन था वो वाला, बेसिक चीज़ें। तो वहाँ पे मेन किचन से बन के आता था कि फास्ट सर्विस के लिए यहाँ से सैटेलाइट किचन की तरह खाना ऊपर जाएगा रूम्स में। तो guest couldn't leave, staff could not come, so हर तरफ तो हर जगह कर्फ्यू शुरू हो गए थे।
क्योंकि हर तरफ राइट्स हो रहे हैं।
तो गेस्ट होटल में है और वही स्टाफ है, and it was a very tough thing. And when तब इंटरनेट नहीं था, कुछ नहीं था, आपको पता नहीं हो शहर में हो क्या रहा है। तो घाटकोपर में मेरा भाई रहता था तब, he used to work for Larsen and Toubro. तो मुझे लगा मुझे घाटकोपर जाना है। तो on the way there were riots going on, and then I took a shelter in a Muslim home, and this lady was like a goddess to me, and उनकी फैमिली जो अबू थे वही मुझे अंदर लेके गए, कहते रखो इसको, ये बेवकूफ़ है बिल्कुल बाहर घूम रहा था। And then I must have told कि मेरे को इंडिया का सबसे बड़ा शेफ़ बनना है एक दिन। एंड There's always a face, there are many faces to war, there are many faces to people. And that is what I tell people, that don't stereotype so easily.
But मैं इसमें एक और चीज़ देख रही हूँ, आपकी बीजी ने कुछ बच्चियों की जान बचाई।
हम्म, पापा ने भी ये बोला था।
कि कार्मिक साइकिल जो हम बोलते हैं ना,
पापा ने भी सेम चीज़ बोली थी when पापा वाज अलाइव, एंड पापा ने बोला था कि बच्चे बड़ी दुआएं हमारी फैमिली के साथ जुड़ी हुई, कोई ना कोई कोई ना कोई बीजी के बच्चों को बचा ही लेगा।
हम लोग जो कर्मा कर्मा हमेशा बोलते हैं,
This is what exactly my father said. When I went home and my brother is like, अरे ये तो बच गया राइट्स के बीच में से। एंड यू नो, मेरे को सी रॉक शेल्टर ने कहा अगर तू जाएगा तो तेरे को सर्टिफिकेट नहीं देंगे that you trained in Sea Rock, and they never give. HR ने कहा कि once you leave you will not get the certificate.
अब तो सीरोक ही नहीं है।
तो उसने बोला, मेरे भाई ने बोला कि अरे तेरे को सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा अब तेरे को। मैं कहा भाई तो मैं बच के आ गया यहाँ पे। <laughs> मेरे भाई को ये फिक्र पड़ी हुई तेरा सर्टिफिकेट नहीं होगा कल तेरे को नौकरी नहीं मिलेगी, तो तेरे को रिकमेंडेशन लेटर नहीं देंगे। You know, we were just young kids surviving in the biggest city in Southeast Asia, and for us it was डर भी है, अकेले भी हैं और क्या होगा हमारा।
hmm, यही जिद
तो मैं तो छोड़ा था ट्रेनिंग अपनी पूरी, मेरे को उन्होंने सर्टिफिकेट कभी नहीं मिला मेरे को वहाँ से।
इतनी बार ना भावुक कर दे रहे हैं विकास की समझ नहीं आ रहा। चलिए अब अमेरिका की यात्रा, दी अमेरिकन ड्रीम की बात करें।
Nightmare. <laughs>
Yeah, started with a nightmare, but अब तो <laughs> not now.
Always a nightmare. You have to keep fighting the nightmare. You have to keep fighting the nightmare.
अभी भी?
See, you were also unique in America, right? कितने सालों तक I was the only Indian chef to get a Michelin star in America. So you can imagine the pressure, dream,
But वो स्टार से पहले जो दस साल का struggle था वो तो बहुत ख़राब था।
learnings थी। खराब कहना गलत होता है। You demean your journey. वैसे इनके बहुत गंदा हुआ मेरे साथ। गंदा नहीं हुआ, मैंने बड़ा कुछ सीखा, बहुत लोग आए। अब हर इंसान सेम से आपको बिहेव नहीं करेगा ना। आप भी चाहते थे राइज करना, you know, you had your sister behind you at that time who kept saying Punjab का शेर है तू। And some days I was like मेरे से नहीं होगा ये, मैं नौकरी कर लेता हूँ कहीं पे, ईजी कर लेता हूँ, मुझे नहीं करनी ये सब कुछ। कहती ये मत भूलना पंजाब का शेर, अगर तू हार गया सब हार जाएंगे। And this was, she will always motivate me like this कि तेरी जीत नहीं है ये, तू एक मिशन पे आया, you have to do that. She used to tell me. मेरे में कोई पर्सपेक्टिव नहीं था इतना, मैं एम्बिशियस भी नहीं था, मैं तो उससे खुश हो गया था, नौकरी मिल गई मेरे को, मैं बड़ा खुश हो गया। मैं क्या नौकरी
तो ज-, जाते ही अमेरिका आपको नौकरी मिल गई थी, पहुंचते ही नहीं?
ऐसे थोड़ी नौकरी मतलब शॉर्ट टर्म मिलती रहती है।
हाँ, वही तो छोटे छोटे हाँ।
फिर नाइन इलेवन हो गया तो I used to work in a restaurant called Salaam Bombay, World Trade Centre के बिल्कुल सामने था। मुझे पता लग रहा था कि अमेरिका चेंज हो रहा है, क्योंकि there was a certain hatred, certain, because you know brown boy, Tribeca, World Trade Center के पास, it was like oh my God.
Hatred towards Asians. आपने वो डिस्ट्रक्शन भी अपने सामने देखा, अपनी आंखों के सामने?
मैं किचन में था, मुझे पता नहीं लगा। मैं जब लोगों को कहता, लोग कहते कि तू कितना डफर है। मैं क्या, मैं बुफे की तैयारी कर रहा हूँ, मुझे फ़ोन आया, कि बाहर जाके देख क्या हो रहा है। मैं क्या, मैंने ऐसे देखा बाहर तो लोग धुआं ही धुआं। वो कहते तू कितना बड़ा बेवकूफ़ है, तुझे पता नहीं लग रहा। मैं कहता नहीं मुझे पता नहीं लगा, तो मुझे पता नहीं World Trade Center has already collapsed. जहाँ पे रेस्टोरेंट का व्यू था वहाँ से दिखा नहीं, वहाँ सिर्फ धुआं दिख रहा था। And it was a tough year because मैं छोटे छोटे जॉब्स करता था। And then some people said नहीं we don't,
आपको हायर
हाँ अभी मुश्किल है। 2004 में I was already having good press for my cooking ideas and everything. फिर मैंने नौकरी छोड़ दी और मुझे लगा मुझे कुछ करना चाहिए, कुछ बड़ा करना चाहिए जिसके लिए मैं आया हूँ। किताबें शुरू हुई, फिर ग्रांट्स मिली वर्ल्ड डाउनटाउन से बिकॉज एवरीबडी न्यू मी। तो वहाँ पे हाँ, तब आ गया था डाउनटाउन एक्सप्रेस एक न्यूज़पेपर, उसने इतना बड़ा आर्टिकल कर दिया कि खाना बनाता है but you have to meet him because he seems like he is always in a good mood and he is explaining food.
अच्छा, कुकिंग में नाम हो गया था। <laughs>
और उसने बोला कि कभी कभी समझ भी नहीं आता बोल क्या रहा होता है, but you are like he so happy कुछ बना के लेके आया आपके लिए।
और सारा इंडियन ही, आप इंडियन कुजीन्स के लिए जाने जाते हैं।
एंड इंडियन मैंने और कोई क्यूजीन नहीं। तो फिर उसके बाद you know things started moving on and I start then Gordon Ramsay के ऑफिस से फ़ोन आया, तो because I used to have a small restaurant I used to work called a Spice Route, take away place ज़्यादा थी, खुद ही उपमम डोसा, उसमें भी डेली न्यूज़ ने कवर स्टोरी कर दी मेरे पर कि how he came to America, how things shaped him and everything, and it was a very beautiful story.
ओह,
उससे रेस्टोरेंट इतना बिजी हो गया था, I did not know कि ये कहाँ पे मुझे रास्ते जा रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो एक लेडी आई, वो she was Gordon Ramsay's producer and she said के we would love to have you on Gordon Ramsay show. मैं कहा देखो जी लंच ख़त्म होगा तो आऊँगा मिलने। तो कहते Gordon Ramsay, I am like yeah after three o'clock. मैं कहा ये बच्चे B one B two visa पे आते हैं, फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट में काम करते हैं, ये तो मेरे हाथ का खाना ही खाते हैं। लाइनें लगती थी पूरी, सस्ता बहुत रखा हुआ था, चार पाँच डॉलर में खाना खा लो। तो वो तो हैरानी होगी गॉर्डन रैमजी का नाम सुन के तो सभी भाग जाएंगे। तो फिर मैं साढ़े चार बजे ख़त्म हुआ मेरी शिफ्ट, तो फिर मैं मिलने गॉर्डन रैमजी को गया एंड उन्होंने कहा कि we would love you to be a part of a show. तो उसने पूछा कौन सा रेस्टोरेंट है, क्या करता है। तो लड़की टेक आउट लेके आई हुई थी मेरा, कहती है you know food is very delicious और मैं आपसे कुछ सीखना चाहता हूँ मॉडर्न इंडियन खाने के बारे में। So then we work together and people who don't know, he is one of the greatest chefs and greatest student I have ever had. तो उसके होटल में, उसके रेस्टोरेंट में we were cooking in the night to show him what I can do. फिर he got me on TV and next morning I am taking a metro train, I sit in the metro, तो वहाँ फ्री न्यूज़पेपर बांधते हैं, मेट्रो नाम है उसका। मेरी कवर स्टोरी है मेरी, वहाँ लिखा हु इज दिस गाय। मैंने लगता तो मेरे जैसे, मैं घर एंगल से देख रहा हूँ और सामने एक लड़की मुझे देख के ऐसे कर रही है। मैंने कहा हाय, मैं कहा ये कब आ गया। मतलब एक टीवी की पावर आपको तब तक नहीं पता थी कि टीवी में कितनी पावर। आपने कहा शो में आऊँगा तो निकल गया, किसी को क्या पता लगता, right? But it was like a momentum which was created. There was so much which happened around that show.
And which year was this?
2006.
Six.
So slowly, slowly, step by step, God was creating path. तो बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ उसके बाद, you know, things started changing. And then 2000, एक मेरा वही रेस्टोरेंट में I worked, and 2008 में the whole financial crisis happened and everything I did went away. Back to square one.
वो बंद हो गया अभी।
Everything. I had a cooking school because इतना momentum था मेरे पास, because people had never seen कि इतने बड़े शो में indian chef आके ग्लोरियसली इंडिया को एक्सप्लेन कर रहा है।
हम्म। हम्म।
So I had a cooking school जहाँ हम कुकिंग सिखाते थे। अ, वहाँ संस्कृत कलिनरी आर्ट्स नाम रखा हुआ था मैंने, बड़ा अच्छा जो तुलसी केटरर्स था, पूर्णिमा रेस्टोरेंट मिड टाउन, और अरेबियन म्यूजियम ऑफ आर्ट में, अ, वहाँ पे भी खाना मैं सर्व करता था, कैफ़े था वहाँ पे। और सब कुछ ओवरनाइट, सब कुछ shut down because 2008 crisis were very bad for caterings and everything. People used to owe us money और कोई पैसे नहीं आ रहे, कुछ नहीं हो रहा था। So entire financial crisis was a big problem for us in America.
आप कभी कभी सोचते हैं अपनी ज़िंदगी के बारे में कि सब अच्छा चल रहा होता है और सडनली कुछ एक चीज़ होती है, ओवरनाइट सब खत्म हो जाता है, चाहे वो अमृतसर का लॉरेंस गार्डन गिर जाना हो या ये 2008।
सब खत्म हो जाता है।
और कभी आप वाई में कहते हैं?
आपने कभी आपने कभी बुद्धिस्ट मंक्स को मंडाला बनाते देखा?
देखा नहीं।
It will change your life. कहीं बुद्धिस्ट प्रेयर्स होती हैं तो रेत होती है, कलर्ड रेत, उसके साथ मंडाला बनाते हैं वो ज़मीन के ऊपर, बहुत इंट्रिकेट रेत के दानों से बनाते हैं। जो जिस दिन कंप्लीट होता है, जिस टाइम पे कंप्लीट होता है, उसे डिस्ट्रॉय कर देते हैं। डिटैचमेंट, कि डरना मत दोबारा से बनाने के लिए, क्योंकि अगला जो होगा इससे भी बेहतर बनाएगा।
डिटैचमेंट
कभी-कभी हम हिम्मत हार जाते हैं जब चीज़ टूटती है, रेस्टोरेंट बंद होते हैं, रेस्टोरेंट्स अरे टफ बिजनेस, चीज़ें नहीं चलती आपकी, तो हम बहुत जल्दी डीमोरलाइज हो जाते हैं। होता है मेरे साथ भी, बट I also feel के I got to keep moving. I have this thing कि अगर ये it sets you free sometimes, एक चीज़ का बंद होना, एक चीज़ का टूटना, it sets you free. And a person who has lived this for so many decades, I can say that कि for a brown guy to be in the list of the top chefs of the world,
wasn't easy.
it is still not easy. <laughs> मैं भी तो, मैं भी तो बंद नहीं होता ना, मैं भी तो लगा रहता हूँ कुछ ना कुछ करने के लिए, नई चीज़ करो, लाइक यू नो।
तो 2008 में सब कुछ खत्म हो गया, only to see a brighter day, a very bright day in 2010.
No, 2008 में सब कुछ ख़त्म हुआ तो I met his holiness the Dalai Lama. तो उन्होंने, उनको मैंने बताया कि मेरे सब बिजनेस बंद हो गए ओवरनाइट और बड़ा उधार है मेरे पास ये। तो उसने कहा ग्रेट, now you are free. उन्होंने मुझे बोला था, कहते जा एक्सप्लोर कर, तिब्बत, नेपाल, भूटान, हिमालय के ऊपर बाहर भी, पीछे भी कंट्रीज़ हैं, ऊपर भी कंट्रीज़ हैं।
मैंने कहा क्या? And then I went to Tibet, Nepal, Bhutan, Burma, Ladakh, Kashmir, North Pakistan. I travelled a lot and I I started writing about my journeys. And that became my book, Return to the Rivers, which became the bestsellers, all awards nominations. मतलब कितना, वरना कैसे जाता? <clears throat> अगर वो फेलियर ना आती तो मुझे कहीं से अंदाज़ा भी ना होता ये भी पर्सपेक्टिव है दुनिया का, ऐसे भी खाने बनते हैं, ऐसे भी इनकी सोच है खानों के ऊपर लेके, like you know I could have never done that. फिर उसके बाद I went, I came back to, I also made money छोटे मोटे काम करके। गॉड इज़ ग्रेट.
जैसे मतलब इन घूमते घूमते क्या काम किया?
भूटान में I was teaching in a school and they paid me, and I did travels more. In Nepal also I I did two cooking classes, वो भी बिक गई मतलब। And then I went to, ऐसे नहीं, एक सपना लेके गया था अमेरिका, वो मुझे पूरा करना चाहिए, ऐसे छुपना नहीं चाहिए। ये डॉक्यूमेंटेशन अमेजिंग थी, इमेजेस अमेजिंग थी दुनिया के लिए देखने के लिए। Then I stopped at France, that was my lowest point. वहाँ पे you know it's just you know because you so well trained and everything, तो ईजी होता है कभी कभी कॉन्टैक्ट्स ढूंढ के, oh I worked under that chef, oh wow that's great, that's great, वो सब कुछ, oh can I get some job here, some training, I don't need money, I just need to see how the Michelin star restaurants run. तो मैंने शेफ़ के लिए एक डिश बनाई, तो शेफ़ ने बोला कि I hope you don't forget कि जिनके हाथ काले होते हैं वो यहाँ सफाई करते हैं, स्टोर मैनेजमेंट, यहाँ पे डिलीवरी।
So much racism.
मुँह पे मेरे। And I made such a beautiful dish. He was a, he is very renowned chef, was, अब तो he's disappeared. So I went back to America. Then my entire focus was that I need to put all my energies and get the Michelin star. क्योंकि मुझे लगा कि जो बात हम इतनी आराम से कह देते हैं कि बहुत आराम से हम डिसमिस कर देते हैं कि उसने मुझे नहीं बोला, he said it to my entire ancestors. वो तीन चीज़ें मुझे बहुत हर्ट हुई। And there's nothing wrong with those three things, nothing wrong. Cleaning, great, super respectable, I love it, cleaning. Storekeeping, I love storekeeping. That's the foundation of the success of a restaurant, how well your stores and inventory is maintained. Third, delivery. I love delivery. I was my father's delivery boy.
Delivery boy, true.
मैं कैसे कहूँ ये कम है, पर कहना कि मेरी वही सीमा है कि उसी के लिए मैं पैदा हुआ हूँ, उसके ऊपर मैं नहीं जा सकता।
और वो भी क्योंकि आपके स्किन कलर की वजह से।
जिसके हाथ काले होते हैं।
And I was like, okay, I can't change the color of the skin and I'm so proud of it, but now you see what I'm going to do. And then for many, for, I was disconnected from many people, and it's true. And बहुत लोगों ने मुझे कहा कि कभी नहीं हो सकता, just remember it won't happen. I said no, it happened in London to Vineet Bhatia, to Atul Kochhar. It has happened. Don't say it won't happen. Oh, but you know, America is a different thing. Okay. But if we will give up, if everybody will give up, then that chef was right. I have to prove him wrong. I have to do it for myself. For my people, I have to do this. तब मैं डिफरेंट आदमी था बिल्कुल। वो तीन साल तो मेरे को, मेरे को मेरा जो बेस्ट फ्रेंड है मुझे कहता है तब देखो माँ चंडी चढ़ी हुई थी। <laughs> वो कहता तब तो तेरे से जो बात बोलो झगड़ा शुरू। हाउ कहते क्या हो गया, स्टे काम, इतना गुस्से से थोड़ी खाना बनता है। मैं कहता था मैं क्या करूं अगर ये मेरी अपॉर्चुनिटी चली गई। And then you know within ten months we got the Michelin star, which was also unheard of. Restaurant खुलता है तो कितनी उसकी इंस्पेक्शंस होती हैं मिशलिन इंस्पेक्टर्स के साथ, क्रिटिक्स के साथ, हाँ जी।
जुनून के लिए।
And then two thousand eleven on then I got the call. It was unusual, very unusual. वैसे तो मुझे कुछ याद नहीं रहता, कुछ खाया मैंने सुबह से मुझे कुछ नहीं याद, पर मुझे वो सब कुछ मोमेंट बाय मोमेंट याद है, क्योंकि उस दिन ब्रेन ने कहा याद रखना इसको, इसके लिए तप किया है तेरी जनरेशन्स ने।
हिस्ट्री is being created.
तेरी माँ खड़ी थी उस चूल्हे पे, तेरी दादी खड़ी थी छतरी पकड़ के, पूरी रात वो तेरे साथ काम करते थे, रोटियाँ बनाते थे। याद रखना ये उनका है। ये मोमेंट इतना बड़ा है तू सोच भी नहीं सकता, क्योंकि इसके बाद कोई भी ब्राउन बच्चा, any child of colour can not be, they will not listen to a chef telling them कि you can't rise, you are too less. Now opening culinary centers, museums, everything, these books to tell them, these television shows to go for it. Her country में Indian Michelin star chef होना चाहिए। It's for me this is very emotional, you know, when मेरे लिए मैं बहुत मुश्किल है मेरे लिए, I'll be honest with you, Richa, मेरे लिए मुश्किल होता है जब and the day anybody wins, you see, I'm the first one who starts celebrating. तो सारे कहते हैं अरे भैया बैठ जा, तुझे थोड़ी मिला है। मैं क्या नहीं, मुझे ही मिला। ये बच्चे हैं, कहीं ना कहीं इनका रास्ता मेरे साथ जुड़ा हुआ है। अगर हम अपने लोगों को नहीं सेलिब्रेट करेंगे तो कौन करेगा?
चलिए आगे बढ़ने से पहले ना मैं आपको एक दो मैसेजेस सुनवाना चाहती हूँ। यस।
नमस्कार, मेरा नाम पूनम कौल है। Vikas and I are old friends and हम साथ में प्रोजेक्ट्स करते हैं, साथ में फिल्में भी बनाते हैं। The amount of resilience, the perseverance that he has, uh, that's what makes Vikas who he is. Um, you know, when we started shooting the film, um, we met a couple of, uh, our film The Last Color, we met a couple of directors, and, uh, you know, initially we thought that, you know, we'll get someone on board. But then we realized that, uh, Vikas was actually living the story. You know, it didn't make sense to have someone else do it. Uh, so, you know, we decided to go with him, uh, helping the project. Uh, and Vikas, while he was the writer as well of the film, uh, on the set he was, uh, the, the de facto <laughs> DOP. He was the, um, uh, costume designer. He was the choreographer. If you see Neena ji doing a, uh, you know, bit of a dance number, that was choreographed by Vikas. Uh, he was the location <laughs> expert. So, but that's what Vikas is, you know. And, uh, of course, not to forget the editor. He was the editor of the film as well. So he, that's, that's Vikas, you know. He just, if he's on a project, he just goes all across. He just, you know, brings everything together. He's, he's almost like a creative genius and a creative force all coming together and creating magic. That's what Vikas Khanna is. Thank you.
ये इसी की, इसी फिल्म की बात कर रही हैं, The Last Colour.
<laughs> की बात कर रही हैं। She, Jeetu, Manisha, every, my mom, my sister at that time, how everybody stood with me to make something. And Neena ji's, Neena ji's commitment, she came to New York for 3 hours.
Amazing. 3 hours?
Yeah, United Nations में स्क्रीनिंग है 3 घंटे के लिए। और पिक्चर 1000 बार देख चुके, पूरी पिक्चर देखी। मैं कहा बाद में आ जाना पिक्चर। कहती है अच्छा मेरी पिक्चर है, मैं तो पूरी देखूँगी। इनकी जो साड़ी है कवर पे मैंने बनाई थी। When she came for this shot, हमारे पास वाइट साड़ी होनी थी। इतना मैं, मैं इतना ऑर्गेनाइज डायरेक्टर हूँ मैं। तो जो बूफे लग रहा था उसको मैंने बूफे को उठाया, 2 चादरें थी उनको मैंने उनके सामने ही सिया और मैंने पहना दिया। मैं कहा नीना जी ये लो साड़ी। कहते हैं तू पागल है। मैं क्या देखो, and that is why this cut is coming so beautifully. This is a tent house की चादर। इट्स
ये देखिए, ये टेंट हाउस की चादर। My God, amazing,
मैं कहा बस गिव अप नहीं करना, मंजूर है हार, पर लड़ाई किए बिना नहीं,
ब्यूटीफुल।
उससे पहले नहीं। And you know the power of a movie, if I tell you, you won't believe it. It was in more than 80 film festivals, won awards everywhere. UN में पिक्चर दिखाएगी, headquarters in New York, standing applause.
And then they made me an ambassador for Global Fund for Widows. Like I'm the face of that, 350 million. And then they made me speak in the Congress in Washington, D.C., where I was the only man in the entire stage. And they only listened to me when I was saying that we need to find ways to support these, you know. So during the pandemic also, you know, with Maximus and all, we were like all out there supporting these widows ashrams. And that's, and so much has happened by the sale of this book, all donations.
एक मैसेज और सुनाऊं आपको?
हेलो एवरीवन, मैं हूं विशाल गोंडल और आज मैं बात करने वाला हूं about someone who's more than a brother to me, chef Vikas Khanna. हाँ, मैं जिन्हें प्यार से कहता हूं Veer ji. Veer ji is not just a person, he is an entire planet with his own gravitational pull, जो इतनी स्ट्रांग है कि once you enter his orbit, you'll always be drawn into his universe of endless creativity and humanity. चाहे वो फीडिंग इंडिया हो during the pandemic, launching his book as an NFT, producing his own movie and directing it, या फिर shipping a 2-ton wheel to New York City, his endeavors are as diverse as they are impactful.
बड़ा तंग किया इसको मैंने।
Veer ji is indeed a force of good और मैं हमेशा ग्रेटफुल हूं और प्राउड फील करता हूं to have him in my life. His actions are a living testament to the boundless impact one individual can have. Love you, Veer ji.
I love you more. हाँ, इसको मैंने बड़ा तंग किया वो लड़के को, दोनों को ही, पूनम को भी। मेरे जितने सर्कल में है, they have to be equally crazy. Because you know the wheel he's talking about, this is the Konark wheel which was installed on Times Square.
wheel मैंने आपका Twitter पे बहुत देखा था।
तो पता नहीं 5000 किलो का पैकेज टाइम स्क्वायर पे खोलना, 3 क्रेन्स, और फिर सारा टाइम स्क्वायर हमने ब्लॉक कर दिया, वो 2 ब्लॉक्स।
ओह my God,
और फोर्टीन अगस्त को खुला था कि फिफ्टीन अगस्त को जब झंडा हम लहराएँ टाइम स्क्वायर के ऊपर, उसी टाइम हम अनवेल करें हमारे पूर्वजों की एक gift of art and craft, and to be such a proud moment for all of us to have a piece of Konark Temple replica in New York City. And they said 2.4 million people, global visitors, came to see the wheel.
क्या बात है।
Just to see the wheel.
अच्छा एक बात बताइए, आपने इतने सारे सेलिब्रिटीज़ को, बड़े-बड़े लोगों को, you know, heads of states को खाना खिलाया है, अ, आज भी आर यू नर्वस जब आप एकदम एक शेफ की तरह उनको जब कुछ, कुछ कोई आपका खाना खाने वाला होता है?
मैं किसी के लिए खाना बनाने के लिए भी नर्वस होता हूँ। I practice a lot. I get nervous for everything. I get nervous. I, अब मैं कुक टीवी पे कुक करता हूँ, मैं उसके लिए भी नर्वस होता हूँ, क्योंकि टीवी पे कुक करके आपने खा के कहना वाह क्या बात है, मुझे वो भी परफेक्ट चाहिए। मेरा खाना should be eaten by the full team.
I have a discipline which I feel कि
Are you perfectionist?
I'm forgiving to others, not to myself. I beat myself sometimes that why am I doing this? When God has given me this platform and stage, which sometimes I doubt I deserve it or not, to be so celebrated around the world and to always have this thing कि oh my God, where I started from, कितने बच्चों को ये अपॉर्चुनिटी मिलेगी. So I become very cautious that anything I'm representing represents a bigger force than you. So डर रहता है मेरे को, हर चीज़ का डर, मेरे को हमेशा डर रहता है। I am always nervous. People like कितने रेस्टोरेंट खुल गया, मैं कहा नहीं, ये डर है जो आपको ज़िंदा रखता है, डर है जो कहता है कि और मेहनत करो, और इंटेग्रिटी चाहिए, और सच्चाई के साथ काम कर, कोई देख रहा है। वो बात मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
इनसिक्योर नहीं है।
इनसिक्योरिटीज बहुत है। You know, I am 52 years old. I have I've lived an amazing life. God has been so gracious. But I've also had life-breaking heartbreaks in my life. And your whole, whole perspective change. When you're, when you feel that you can do everything, you know, you feel that the God has a way to humble you. Uh, I, just last year I lost my sister in my arms, younger sister. She was holding my hand when she passed away. So imagine the trauma of a brother, and that was the new restaurant was her dream. हाँ, पर मेरे को I went for counseling, I went for everything, पर मुझे एक वर्ड ने बहुत अच्छा वर्ड मेरे को किसी ने सिखाया काउंसलर ने, सब्लिमेशन। सब्लिमेशन। लाइफ में लॉस तो हो गई ना Richa, that's how we heart is made to break. पर मैंने एक चीज़ सोची, सब्लिमेशन बहुत अच्छा वर्ड मेरे को एक किसी ने सिखाया, कहा इतनी दर्द है इस टाइम पे, how do you overcome this? तो उसने कहा सब्लिमेशन, यही दर्द को लेके कुछ क्रिएट कर, honour her life, 47 years with you, honour it. That फिर वो सब्लिमेशन का मेरी जर्नी शुरू हो गई कि मैंने कहा मुझे ये लेके कुछ क्रिएट करना है, जो वहाँ पे पहुँचना है, जो everybody who enters the restaurant bows to my sister, and she's a, I will always call the owner of a restaurant and I'm the guardian, and I'll make sure that I give people that memories in my new restaurant which unites people as a community, as a tribe, as proud Indians, also introducing India to the world.
Beautiful. आपकी लाइफ में मुझे एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ दिख रही है, और मैं बहुत वो, वो पुरुष, वो आदमी जिनकी लाइफ में विमेन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर रही होती है ना, माँ, बहन, आपने तो दादी भी कहा, ऐसे I see a beauty in these men, क्योंकि वो उनका दुनिया को देखने का नज़रिया बड़ा अलग होता है। They, they respect women a lot. तो वो जिनकी बॉन्डिंग्स अपने घर की महिलाओं से बहुत अच्छी होती है, वो पुरुष थोड़े अलग होते हैं। आपने कहीं मेंशन किया था कि वो इतना बिजी था, आपने शादी इसलिए नहीं की, बट कभी प्यार भी नहीं हुआ?
मैं of course, many times, many times.
ऐसा नहीं हो सकता।
But I do feel that no, you can't consider them heartbreaks.
But there were heartbreaks?
You, you got to start the chapter again. Uh, मैं कम बात करता हूँ, I know this, it's a tough chapter to open because, but of course you're a human being and, uh, जो लोग बहुत मिशन ड्रिवन होते हैं ना, उनके लिए बहुत मुश्किल होती है commitments.
True.
I don't want to have somebody in my life and I destroy her life too. I want to be there for her and to support her, to make her stronger, and if it happens, it happens. If it doesn't happen, I'm very good, complete man. I've come to these conclusions.
You've gone through several heartbreaks?
हाँ, normal. People now get attracted to you for different reasons also. Mm-hmm. So it's also, and I also live a very crazy lifestyle with so much of research going, so much work going.
Traveling also.
So people, some girls have like, just like, I agree, I'm on their side for saying that I'm too ambitious or, uh, I don't, I don't treat people well because I'm so driven by my work. So मुझे नहीं दिल तोड़ना ऐसे। I must have done bad too, मैं मानता हूँ, क्योंकि आप, आप खुद ही इतने ज़्यादा बैटलफील्ड के अंदर खड़े हो आप। I hope people realize that आप बैटलफील्ड में हो। You're fighting, you're a bridge between India and American cultures. You've got to be present all the time. You know, having families, if it'll happen, it'll happen. Last year I was like, okay, let's get a family check mark. Mm. But it's tough, especially with this lifestyle.
और आप, आप जितने एम्बिशियस हैं, जितने सपने देखते हैं या नेवर एंडिंग आपका कि अब फिल्में भी बनानी है, तो मुझे ऐसा लग रहा है, एक तो vikas khanna से अगर मैं बात करूंगी, हम लोग रात, रात हो रही है और शायद पूरी रात बात कर सकते हैं, but I now I try and wrap up with maximum 2 और 3 क्वेश्चंस। फीडिंग इंडिया, कोविड के समय आपने अपने देश के लिए एक सच्चे देशभक्त की तरह आप खड़े रहे, वो कैसे किया आपने? और मुझे पता है कि उसके पीछे आपकी माँ की एक डांट भी थी, मैं चाहती हूँ आप सबको बताएं।
मम्मा को फिर से याद हो जाएगा. So, you know, it was, uh, beginning of April and, uh, it was tough time. The world had shut down totally. Everything was stopped. और, uh, मैं बहुत डर गया था कि मम्मा अमृतसर में है, सिस्टर मेरे साथ है. She was, she had autoimmune diseases, so we have to be careful for any kind of virus. तो बिल्कुल डर गया था. And you know, उस डर को ओवरकम करने के लिए, डिस्ट्रैक्ट होने के लिए, um, my mom was on the watching television and she says, you know, India में बहुत प्रॉब्लम होने वाली है खाने की. And that time I got an email saying that please support India. There are a lot of old age homes which need food.
So we discussed it in my team and they said कि नो ये तो टेम्प्रेरी है कुछ। तो मम्मा ने कहा कि you should do something and then there was small truck of ration rice दाल थी उसमें और वो गुम गया।
नहीं हो पाएगा।
बंदे ने पैसे भी ले लिए, तो मैं लेके यहाँ पे पहुँचा दूंगा। वहाँ से फ़ोन आ रहा है and I am like this is very difficult, different time zone में हो आप, साढ़े तीन बजे तक फ़ोन, चार बजे तक फ़ोन चल रहे हैं।
हम्म, कैसे?
सर I told मम्मा मुझसे नहीं हो पाएगा। तो मम्मा ने कहा कि इट्स ओके। मम्मा ने कहा कि you know whatever you have achieved it is all our gift, our country gave it to you. And today when we need your support, and I know my son is in a position of power and privilege, and when he says that he's giving up, I, I don't accept it. मैं, मैं मानती नहीं इस बात को। मैंने वॉरियर पैदा किया। हाँ, हार जा मंजूर है, पर कहना मैं नहीं कर सकता, मैं कोशिश नहीं करूँगा, मुझे नहीं मंजूर।
कोशिश कर
So I, I was like little, uh, upset with her that time कि गो फॉर इट। उनका मतलब था करके दिखाओ, जितना भी कर सकता है करता रहा। अगर तू नहीं कर सकता बड़े स्केल पे, कोई और तेरे को देख के लोग उठेंगे, पर कर। And that is when April 11th thing started and it kept rolling and rolling. And then I put all my projects पिछले वाले बर्नर पे रख दिए, कुछ मैंने अवन में रख दिए, कुछ मैंने पैंट्री में रख दिए, कुछ मैंने घर से बाहर निकाल दिए। सब प्रोजेक्ट्स हमारे हेवाए हो गए।
कि अभी इंडिया को खाना खिलाना है।
सिर्फ यही करना था।
तो कैसे किया, मतलब इतनी दूर बैठकर?
बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेशन थी, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था, बहुत पार्टनर्स का हुआ। पर then New York Times did a cover story, जिसकी वजह से बहुत पार्टनर्स आए हमारे पास कि हम आपको राशन देते हैं, हम ये कर, because there was every day accounting और कहाँ पे क्या हो रहा है। टफ था पर मज़ा बड़ा आया। Partnerships to the next level थी। ओवरनाइट आप कनेक्ट हो रहे हो लोगों से on WhatsApp and emails and Instagrams and Twitters, boom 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 boom, सिर्फ यही चल रहा था हमारा। पर हमको लगा कि नहीं, पर एक लोग कह रहे हैं कि ऑपोजिट टाइम जोन में था, क्या दिस वाज डिसएडवांटेज?
वो एडवांटेज होता है,
बहुत बड़ा उसका एडवांटेज हुआ कि जब इंडिया सो रहा है तब हम तैयारी कर रहे हैं अगले दिन की, नो डिस्टर्बेंस। और जब इंडिया उठा तो सामान हमारी जगह पे प्लेसमेंट शुरू हो गई। So I am very proud. I think one of the, अगर मैं कहूँ एक चीज़ मेरी लाइफ में जिससे मुझे बहुत फ़ख्र है वो यही था कि मम्मा के कहने पे माइग्रेंट वर्कर्स हैं तो आप, आप पेट्रोल पंप्स को कर रहे हो, फू-, फूड, अ, स्टेशंस कर रहे हो, पेट्रोल स्टेशंस को वहाँ पे आप कर रहे हो कि माइग्रेंट वर्कर्स को वहाँ पे खाना मिल सकता है, खिचड़ी मिल सकती है, चप्पल मिल सकते हैं, सैनिटरी पैड्स मिल सकते हैं।
खाना मिल
सो मतलब this coordination was kind of insane, but somebody was watching over the shoulders again.
huge.
अच्छा एक बात बताइए, तेईस साल अमेरिका रहकर भी, और मैं देखती हूँ कई बार लोग छः महीने के लिए जाते हैं ना तो उनका रूप बदल जाता है, भाषा, बोलने का तरीका, एक्सेंट आ जाता है, सब आ जाता है। बट आज मैं जो vikas khanna से मिली हूँ और हमारी पहली मुलाकात है, तेईस साल बाद भी ऐसा लग नहीं रहा कि आप तेईस साल से अमेरिका में रह रहे हैं या कहीं, या इंडिया से कुछ डिस्कनेक्ट हुआ हो कहीं पर भी। कभी लगता है देश वापस आना है? माँ बुलाती हैं कभी?
मम्मा नहीं, <clears throat> मम्मा पहले कहते थे ये तो, तो इंडिया में भी कर सकता है, पर मम्मा मुझे एक बड़ी अच्छी बात कहते हैं। मम्मा कहते हैं जब when she comes to New York और रेस्टोरेंट आते हैं सब, जब दुबई में रेस्टोरेंट आते तो कहते कि देख कि सबसे बड़ा रेस्टोरेंट इंडियन है यहाँ पे, शी यूज्ड टू से। कहती कितनी बड़ी बात होती है ना हमारे लिए कि अपने देश में तो हैं ही शेफ्स कर रहे हैं, बाहर के देश में आके उनको बीट करके एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म है जो एक, एक ओलंपिक एरिना है न्यूयॉर्क सिटी, वहाँ पे आके मेरा बेटा परफॉर्म कर रहा है। And she feels that you know ही वो एक बहुत बड़ी चीज़, सबसे महंगी किताब दुनिया की, किताब ऐसी इसको बारह साल लग गए, सोने से जड़ी किताब, ये कर रहे हैं हम, ये मतलब she knows क्या चल रहा है, तो she understands कि ये सब कुछ बाहर होके एक आपका एम्बेसडर है बाहर, जो आपके बच्चों के लिए भी खड़ा होता है, आपके लिए भी खड़ा होता है, आपके बुज़ुर्गों की भी इज़्ज़त करने की कोशिश करे as much as they can do. वो कहता है मेरे को जोड़ रहा है सबको। When she comes and she see so many families coming and she is like my God, मतलब मेरी फैमिली नहीं है, अब ये सबकी फैमिली है, मेरा बच्चा। So that is why I feel कि मम्मा कहते हैं कि नहीं, what you doing is amazing, you sacrifice your entire comfort zone to be here and we are proud कि इंडिया का झंडा लेके खड़ा है वहाँ पे।
क्या बात है। तो बट masterchef आपको भारत वापस ले आता है बीच में।
बिल्कुल
<laughs>
मेरी जान है masterchef, मेरी मम्मा का फेवरेट शो है। मैं हमेशा कहता हूँ कि जब तक मेरी मम्मा देखते रहेंगे मैं शो करता रहूँगा।
वाह।
आज दो हज़ार ग्यारह से जुड़ा हूँ मैं शो में, और हमने पीछे किसने बताया कि मैं डेढ़ लाख के करीब एलिमेंट्स टेस्ट कर चुका हूँ, डेढ़ लाख।
हम्म। डेढ़ लाख। और एक कनेक्शन हो जाता है ना, छोटे छोटे जगहों से लोग आ रहे हैं तो वो आपको वापस इंडिया से कनेक्ट करता है हर जगह से।
मत पूछो, मत पूछो, I love it, but you know it is also people have to accept me as a human being. <laughs> जहाँ जाओ खाना, जहाँ जाओ, but that's how India knows how to express it.
वो लगता नहीं वैसे आपकी फिटनेस लेवल्स को देख करके।
But that is how India connects to love. That's how India expresses her love. India only knows how to express her love through food and by giving.
True,
And I feel कि रोड शोज भी चल रहे हैं, वहाँ पे भी इतना <laughs> खाना, it's like some days you think कि ओ कैलोरीज गिनूं कि ना गिनूं, फिर कहते नहीं गिनो, अभी मत गिन, पहले खा ले फिर देखी जाएगी, एक्स्ट्रा भाग लेना।
क्या बात। चलिए तब अब शो का सबसे स्पेशल मैसेज आपके लिए।
कि मम्मा आज आपको कुछ बताना चाहती हूँ इसके बारे में, क्योंकि ये बचपन से ही एक डिफरेंट लड़का था जो कभी आज तक मैंने कभी ना देखा है ना सुना है। सब बच्चे खेलते होते थे और ये बीजी के साथ किचन में ही काम करता था। वो एक तो उनकी हेल्प करता था और ऊपर से हर खाना ये बनाना जान, जानने लग गया। ये जब फ्री भी होता था तो हरमंदिर साहब चला जाता था चपातियाँ बनाने या कोई ना कोई सब्ज़ी बनाने, उनकी सब्ज़ी काटने के लिए। और उसके बाद इसको पढ़ाई में तो बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था। जो लिखता था टीचर जो बताती थी उससे उल्टा, कभी उसके अकॉर्डिंगली इसने काम किया ही नहीं। फिर आगे बढ़ता गया और जब ये शेफ़ भी बना और सबसे डिफरेंट शेफ़ था, ये हर चीज़ उल्ट करके दिखाता था।
अरे मम्मा गलत।
कोई ना कोई जैसे ट्विस्ट ऑफ टेस्ट है ना, वही रियल में इसकी लाइफ ऐसी होती है। सीधा खाना तो कभी बनाना भी नहीं, और वो बनाते बनाते उसके बाद इसको इंटरेस्ट हो गया मूवीज़ बनाने का, इतनी सारी बुक्स भी लिख दी।
मम्मा बनाता था मैं।
बीच में छोड़ दिया, बुक्स भी लिख दी।
बस। ओह माय गॉड, कहते कुछ नहीं सीधा खाना, वो कितना सीधा खाना बना के दिखाया मम्मा आपको, पर she like वो ही मुझे पसंद है, मुझे वो ट्विस्ट करके दे, लाइक ओके मम्मा। वो तो एक बार हम राजमा चावल बनाए मम्मा के लिए, मुझे कहते हैं ऐसे नहीं मुझे पसंद, मुझे ट्विस्ट करके दे। तो मैंने उसके राजमा चावल के अरंचिनी बॉल्स बना के फ्राई करके दे दिए, चीज़ डाल के।
अच्छा, एज अ चाइल्ड मुझे पढ़ा था कि आप क्ले स्कल्पचर्स भी बना लेते थे, फिर शेफ़ हो गया, खाने में सारी क्रिएटिविटी कर ली, फिल्में बना ली, किताबें बहुत सारी लिख ली, अब कुछ करना रह गया है या अब अब मतलब सेटिस्फाइड हैं ज़िंदगी से?
बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अभी तो अभी तो अभी तो टाइम है कुछ करके दिखाने का। बहुत कम लोगों को आवाज़ मिलती है इतने ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे, अभी तो आवाज़ को यूज़ करना, अभी तो और कुछ करना। शायद ना मैं I always keep feeling कि अगर इतना बड़ा प्लेटफॉर्म मिला है भगवान ने मुझे दिया है, शायद कोई और वजह होगी, शायद इससे आगे बढ़ना होगा, कुछ और करना होगा। अभी तो है म्यूज़ियम मेरा, देखें आप तो दंग रह जाएंगे, इतना खूबसूरत मैंने बर्तनों का म्यूज़िक बना म्यूज़ियम बनाया।
अच्छा,
अभी हाँ, अभी और भी बहुत कुछ है। I just feel that, but I also figured out कि मूवीज़ के साथ आप एक बहुत बड़ा परिवर्तन लेके आ सकते हैं। अगर मुझे हिंदुस्तानी खाने की आवाज़ को और बुलंद करना है तो मुझे मूवीज़ का सहारा लेना होगा, मुझे बड़े एक्टर्स का सहारा लेना होगा, म्यूजिशियंस को लेना होगा कि कहानी है तो उतनी बड़ी कहानी करने के लिए कि इंडियन खाना is not a small thing.
अपने आप में बहुत बड़ी दुनिया है वो,
हाँ, अगर उसको मुझे रिप्रेजेंट करना है, मुझे मूवीज़ का सहारा भी लेना होगा।
बुक्स भी और music.
Of course I have to do everything in so that you know आगे बच्चे आकर आपको देख रहे हैं तो they know your body of work and they have to beat that.
मुझे लग रहा है आसपास के सब लोग थक गए हैं। हमारे शो का लास्ट लास्ट रैपिड फायर, और मणिपाल के आपके इंसिडेंट से पता है that you are very honest, तो फटाफट कर लेंगे इसको बिल्कुल ऑनेस्टी के साथ।
अब मैं ऑनेस्ट नहीं रहा उतना, <laughs> अब एडमिशन नहीं मिलेगी मेरे को।
अमृतसर और New York,
New York,
Indian food और कॉन्टिनेंटल, कुकिंग, राइटिंग और movie making in order of your love.
इंडियन cooking, Writing, movie making, you right,
अच्छा, इसी ऑर्डर में मैंने सही बोला। वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन?
बोथ
बोथ। आप खाते भी हैं दोनों, आप बनाते तो।
एब्सोल्युटली।
बट आपकी फेवरेट डिश क्या है?
मुझे पसंद है मेथी आलू के परांठे। पुरानी मेथी आलू जो रात की होती है उसको परांठे भर के।
अच्छा, ये तो बिल्कुल हमारी मतलब घर की लेडीज़ का वो रिसाइकलिंग वाला।
रिसाइकलिंग की मास्टरी है जो हमारी, जैसे गिफ्ट्स की रिसाइकलिंग की मास्टरी है, वैसे ही सब्जियों की रिसाइकलिंग की मास्टरी है।
लेकिन मुझे आपकी और अपनी एक सिमिलैरिटी मिली थी, आपको खिचड़ी भी पसंद है ना?
बहुत ज़्यादा।
मुझे भी खिचड़ी बहुत पसंद।
पर मैं मल्टी ग्रेन खिचड़ी कर दिया मैंने, सब ग्रेन्स डाल के सब कुछ डाल के तो इकट्ठे बन जाती है, easier, so forgiving and so healthy.
healthy. आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ क्या है और सबसे बड़ी कमजोरी क्या है?
मेरी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है लेज़र फोकस, और मेरी वीकनेस भी वही है क्योंकि मैं एक चीज़ पर फंस जाता हूँ फिर मेरे को मैं डिस्ट्रैक्ट नहीं हो पाता, बहुत बड़ी प्रॉब्लम मेरी, वही वीकनेस है।
तो वही स्ट्रेंथ भी है, वही वीकनेस भी है। The best compliment and the worst criticism ever received.
Best compliment from this lady from Toronto who came to the restaurant, तो उन्होंने कहा कि मेरी दादी ऐसा खाना बनाती थी, she was eighty years old, she said मेरी दादी के हाथ में ऐसा रस था। When she said that word रस, वो मुझे लाइफ का बेस्ट कॉम्प्लीमेंट है। वर्स्ट थिंग is के
Criticism
worst तो काफ़ी मिलते रहते हैं सोशल मीडिया पे, और नहीं तो क्या कि खाना इतना महँगा खाना आपका क्यों होता है।
अभी भी? नहीं नहीं, बट एज अ शेफ जैसे जब कोई खाने आए हो,
<laughs> लॉट ऑफ पीपल क्रिटिसाइज, इतना महँगा खाना क्यों है आपका।
बट कोई ऐसा क्रिटिसिज्म जो सबसे ज़्यादा हर्ट किया हो, पिंच किया,
आ, सबसे ज़्यादा मुझे हर्ट किया था कि आ, ये कैसा चिकन है, आपको चिकन टिक्का मसाला ही बेचना चाहिए, ये मुझे हर्ट किया था। और वो मालूम है किसने बोला था, मैं बता नहीं सकता। कहते थे चिकन टिक्का मसाला ही बेचो ना, ये रेस्टोरेंट में क्या है। तो खट्टी पालक एक चीज़ होती है जो हैदराबाद में बहुत फेमस है, चुगुर कहते हैं उसको, उसका गोश्त बनता है। तो मैंने उसको चिकन बना के I had that dish in the lunch, तो उसने कहा कि ये क्या होता है।
experiment किया हो,
So I am like why would you say that, this is a very important dish of India's culinary scene, आप ट्राई तो कीजिए। पर सब वो बटर चिकन वाले फंस जाते हैं उसमें, तो मुझे हर्ट होता है। मैं कहता हूँ how will you explore India and how will you explore your palate, how will you appreciate India's diversity. कैसे करेंगे अगर आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकले कुछ नया नहीं ट्राई करेंगे। क्या पता कि आपका फेवरेट वो ही हो, न्यू फेवरेट।
मनी और फेम या रिकग्निशन,
हम्म, दोनों नहीं, दोनों अति में प्रॉब्लम है, दोनों कम हो तब भी प्रॉब्लम है। फेम इतना हो कि it helps you for projects, पैसा इतना हो कि आपको पैसे के बारे में सोचना ना पड़े।
रिलीजियस ज़्यादा है या स्पिरिचुअल?
दोनों।
दोनों। मैं बहुत रिचुअलिस्टिक हूँ, बहुत चीज़ें होती हैं मेरी जो न्यूयॉर्क में भी मैं बिल्कुल रिचुअलिस्टिकली करता हूँ रिलीजन की।
जैसे
बहुत कुछ है। सुपरस्टिशियस हूँ, सुपरस्टिशियस हो जाते हो आप, क्योंकि जब आपने भगवान का डिफरेंट रूप देखा होता है सुपरस्टिशियस होता है कि हमारे हाथ में कुछ नहीं है, तो आप कुछ भी शुरू करते हो, कहते हो कृपा करना। हाँ सुपर, हाँ हूँ। मेरी सिस्टर यूज टू से कि बहुत ही बिजी जैसा बन गया रिचुअलिस्टिक। मैंने बस sister used to leave the house में कहता था कुछ पैसे ले, कुछ हो या ना हो, बीजी कहते थे बेटी कभी घर से खाली आती जानी चाहिए। I used to, and she used to laugh a lot. कहते, कहते तो बुढ़ी अम्मा है <laughs> बीबी।
Favourite celebrity that you fed, but जिनको खिलाकर आपको सबसे अच्छा लगा या आपका सपना था कि मैं एक दिन इन्हें खिलाऊं और वो सपना पूरा हुआ?
हाँ, शबाना आजमी।
अच्छा। और अभी तक अनफुलफिल्ड ड्रीम?
हाँ, फिलिप पेतीत के लिए मुझे खाना बनाना है। वो मेरे फेवरेट सेलिब्रिटी हैं पूरे प्लानट अर्थ पे। मैं अमेरिकन प्रेसिडेंट से ज़्यादा उनको मानता हूँ। He is a French artist who is a rope walker, वो रस्सी पे चलते हैं। और मेरी लाइफ, लाइफ, लाइफ का सबसे बड़ा एक ड्रीम है उनके लिए खाना बनाना। और हो सकता है हमने काफ़ी कोऑर्डिनेट करने की कोशिश की, पर ट्रैवलिंग नहीं मेरी साथ दे सकी, मौका नहीं मिला मुझे। पर उनके लिए खाना बनाना मुझे लगता है मेरी लाइफ का एक बहुत बड़ा बड़ा दिन होगा मेरी लाइफ का, bigger than cooking for world leaders also.
Thank you so much Vikas Khanna. मैं अभी भी अगले दो घंटे बात कर सकती हूँ, लेकिन मुझे लगता है आप सब थक गए, आप भी थक गए होंगे, मैं नहीं थकी क्योंकि आपसे बात करके इतना अच्छा लगा, बहुत सारे लाइफ लेसन सीखने को मिले।
मैं भी कर सकता हूँ। <laughs> मैं I am rejuvenated, मैं भी नहीं थका।
आ, कुछ छोटे छोटे गिफ्ट्स हैं जो हम आपके लिए लेकर आए हैं।
एब्सोल्युटली।
ये मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ दे रही हूँ, इसमें कार्ड्स हैं कि आप अगर किसी के साथ अच्छी डीड करते हो कुछ भी तो उनको दो, बोलो अब आपकी बारी, your turn now. These are cards to pass on to people कि आप अगर किसी के साथ अच्छा करें।